हेलो दोस्तों, नमस्ते, आदाब और सत श्री अकाल। आपका दोस्त गौरव इस सुंदर सुबह में आपका स्वागत करता है, जहां पर आज हम करने वाले हैं पूरी की पूरी Constitution को एक बार नजर डालेंगे। और सबसे पहले मैं आप सभी testbook के जितने भी योद्धा हैं उनको मैं अपनी तरफ से, मतलब गौरव की तरफ से और पूरे testbook की तरफ से हार्दिक बधाइयां देता हूं 26 जनवरी जो कि गणतंत्र दिवस है। तो दोस्तों आज वो दिन आ गया जहां पर हम अपने रियल योद्धा को याद करें जिन्होंने बहुत परिश्रम करके हमें इस मुकाम तक पहुंचाया है। और जब उन्होंने इतनी मेहनत की है तो क्या हम घर बैठकर थोड़ी सी मेहनत नहीं कर सकते? क्योंकि कहा जाता है कि ये जो यु, युग है, मतलब युग है, मतलब जो हमारे यंग लोग हैं वो ही हमारे भविष्य हैं और इस भविष्य को कहीं ना कहीं जाकर चमकना है, मतलब सिलेक्शन लेना है, रिजल्ट को चीख चीख कर कहना है कि हाँ भाई सिलेक्शन तो हुआ है। हाँ Purvi, good morning, good morning Sapna, good morning Purvi, Souvik, Mohan happy Republic Day, Anju, Souvik happy Republic Day, Govind. फटाफट से एक बार सारे लोग योद्धाओं को जोड़ लीजिए, क्योंकि आज सच में वो दिन आ गया है जहां पर हम योद्धाओं को याद करें। जैसा कि हम हमेशा से कहते हैं कि सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तां हमारा, हम बुलबुले हैं इसके, ये गुलसिता हमारा। भाई सही बात है, ये देश हमारी जान है, इसके लिए तो हम मर मिटने को तैयार हैं। एक बार तो आप आवाज देकर तो देखो, ये जिंदगी पूरी की पूरी कुर्बान है। तो दोस्तों आपको पता है कि ये आज जो गणतंत्र दिवस है वो आसानी से नहीं आया है, उसके लिए परिश्रम हुआ है। तो उस पर आज हम एक नजर डालेंगे कि किस तरह से हमारे योद्धाओं ने फाइट किया और सारी चीजों को बारीकी से देखते हुए हम जाएंगे। हाँ साथी, happy Republic Day Shruti, happy Republic Day Rimpa. चलिए मेरी वॉइस आप तक आ रही है तो एक बार फटाफट थम्स अप कर दीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं। हाँ Kavita good morning, Divyansh happy Republic Day, Kavita very good. चलिए good morning, happy Republic Day Kumar. फटाफट से एक बार सब लोग थम्स अप करेंगे और एक बार क्लास शुरू होने से पहले सभी लोग एक बार टाइप करेंगे जय हिंद, क्योंकि हमारा जो आज क्लास है वो गणतंत्र दिवस स्पेशल पर है।
चलिए स्वाति ने यहाँ पे थम्स अप कर दिया है, कविता ने थम्स अप कर दिया है, रिम्पा ने थम्स अप। तो हम बढ़ेंगे आगे और आज मोटिवेशनल की जरूरत नहीं है, इसलिए हमने मोटिवेशन कोड नहीं रखा है, क्योंकि आज तो अंदर से भावनाएं आएंगी। ठीक है, तो चलिए guys, are you ready, are you ready for the war, जो कि हमें करनी है पूरे के पूरे दो घंटे तक, और रुकना मना है, मतलब थकना मना है। यहां मैडम तैयार हो चुकी हैं, कह रही सर मैं तो रेडी हूं चलने के लिए, क्या आप तैयार हैं? तो हाँ भाई हम तो तैयार हैं। चलिए सौविक ने कहा रेडी, अजय आ गए हैं, good morning, Manisha good morning. चलिए आगे बढ़ते हैं पहले प्रश्न की तरफ। पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर यह रहा, द आइडिया ऑफ, सॉरी यहां पर मैं पेन सिलेक्ट कर लेता हूं एक बार, just a minute, wait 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 wait, कुछ यहां पे पहला प्रश्न है, द आइडिया ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन किसने दिया था? तो भैया फटाफट सभी लोग बताएंगे कि idea of constitutional assembly for India was put forward for the first time by. यहां पर लोगों के जवाब आ गए हैं M N Roy, M N Roy, क्योंकि यहां पर आंसर दिख गया था, पर कोई नहीं, यहां पर करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा एम एन रॉय। इन्होंने कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली के लिए सबसे पहले आइडिया दिया था। देखिए दो इसमें कंफ्यूजन होते हैं क्वेश्चन में, एक आइडिया ऑफ कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली, एक एडवाइजरी। तो अभी मैं इसको नहीं बताऊंगा क्योंकि आगे डिस्कशन में यह भी आएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, Who was the constitutional advisor to the Constituent Assembly? संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार कौन थे? डॉक्टर अंबेडकर जी, राजेंद्र प्रसाद, जवाहरलाल नेहरू और बी एन राव। यहां पर मनीषा ने कहा है सर बी एन राव, सौरभ कह रहे हैं sir D, Prasanna ji, Suchita, Shruti, Khushi, very good, Vihaan, Neha, बहुत बढ़िया, रिम्पा। यहां पे करेक्ट आंसर होगा बी एन राव। देखिए मैंने इसी का जिक्र किया था, क्यों? क्योंकि जो हमने पहला प्रश्न देखा था उसमें क्या थे? एम एन रॉय थे। कौन थे? एम एन रॉय, जिन्होंने आइडिया दिया था। ठीक है, एडवाइस किसने की थी? एडवाइस किसने की थी? बी एन राव ने। तो कंफ्यूजन मत होइएगा, यहां पर रॉय हैं और यहां पे राव हैं, ठीक है, तो भूलेंगे नहीं। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर यह रहा, Indian National Congress made demands for constituent assembly in the year of. भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने किस वर्ष में संविधान सभा की मांग की थी? 1924, 1914, 1934 और 1946।
हाँ मनीषा गुड मॉर्निंग, फटाफट से आंसर देंगे सभी लोग। यहां पर आ रहा है सर छियालीस, छियालीस, विहान ने कहा है ठीक है, डी डी ऑप्शन आ रहा है। कुछ लोग कह रहे हैं सर चौंतीस में, तो कुछ लोग चौबीस भी कह रहे हैं। भैया ये तो कतई जहर क्वेश्चन हो गया, इतना इजी क्वेश्चन को आपने कतई जहर क्वेश्चन बना लिया। क्या बना दिया? कतई जहर। भैया यहां पे क्या बोल रहा है, डिमांड की थी, डिमांड, ठीक है, तो डिमांड कब की थी? छियालीस में डिमांड नहीं की गई थी भैया, उसकी डिमांड। यस शिरवानी बिल्कुल सही है आप, रिम्पा आप very good, Shubham very good, Prasannajeet बहुत बढ़िया। 1934 में पहली बार कांग्रेस की तरफ से डिमांड किया गया कि हाँ भैया हमें क्या चाहिए, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली चाहिए है, ठीक है। आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। आज मैं डिटेल में इसलिए नहीं डिस्कस कर रहा हूं क्योंकि अगला प्रश्न भी वो डिटेल वाला ही आएगा, ठीक है, जिससे हमें सारी चीजें याद हो जाएंगी। How many committees were set up by constituent assembly for framing the constitution? संविधान सभा द्वारा संविधान के निर्माण के लिए कितनी समितियां बनाई गई थी? बाईस, नौ, ग्यारह, बीस। सुचिता ने कहा है सर बाईस, यशवनी कह रही है सर ग्यारह, कुछ लोग जा रहे हैं ग्यारह के साथ, प्रसन्नजीत कह रहे हैं नहीं बाईस होगा, रिम्पा, अजीत, साक्षी बहुत बढ़िया, कविता, सौरभ, दिव्यांश, सोविक, रिम्पा, श्रुति, यहां पे करेक्ट आंसर होगा बाईस। कितनी कमेटियां बनाई गई थी? बाईस कमेटियां बनाई गई थी, तो इसको हमें ध्यान रखना है, ठीक है। Very good Khushi, Neelu, Shruti, Kavita, very good. आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। What was the total number of women members in the Indian Constituent Assembly? भारतीय संविधान सभा में महिला सदस्यों की कुल संख्या कितनी थी? दस, बारह, तेरह और पंद्रह। हाँ Prasanna ji, thirteen plus nine, major committee and minor committee, very good, बहुत बढ़िया। यहां पर आ गया है पंद्रह, नीलू कह रहे हैं, रवि, अवधेश, विहान, रिम्पा, बलराम, बहुत बढ़िया, सुचिता, शुभ्रा, सौरभ, वेरी गुड। यहां पे करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा पंद्रह। भाई तेरह नहीं होगा, तेरह नहीं होगा, कई लोग तेरह आंसर दे रहे हैं, तेरह बिल्कुल भी नहीं होगा। हाँ fifteen is the correct answer, very good. Rukhsar thirteen नहीं होगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे, लेकिन एक बार गुजारिश करूंगा फटाफट सारे लोगों को जोड़ लेंगे, क्योंकि आज गणतंत्र दिवस स्पेशल है, जहां पर भारत के संविधान के बारे में हम पढ़ रहे हैं, ठीक है। लोग कहते हैं डा-, जहां डाल डाल पे सोने की चिड़िया करती है बसेरा, वो भारत देश है मेरा। तो जब भारत के संविधान की बारी आती है तो हमें हर एक बारीकी से पता होना चाहिए, as a student, as a citizen of Indian, ठीक है। तो आप चलिए आगे बढ़ेंगे।
How many members were there in the Constituent Assembly that wrote the Indian Constitution? भारतीय संविधान लिखने वाली संविधान सभा में कितने सदस्य थे? 199, 299, 298 और एक सौ अंठानवे। यहां पर लोगों के आ रहे हैं सर दो सौ अंठानवे, मतलब देखते हैं बाकी लोगों के, कुछ लोग कह रहे हैं 299। कंफ्यूजन हो गया लोगों को दो ऑप्शन में, लेकिन भैया करेक्ट तो एक ही है। इसको बोलते हैं कंफ्यूजिंग क्वेश्चन। क्या बोलते हैं? आपको कंफ्यूज करने के लिए वो नंबर दिए जाते हैं जो बिल्कुल पास में हो। ठीक है, यहां पे करेक्ट आंसर आ रहा है Saurabh very good, Kavita very good, Prasannajeet बिल्कुल सही है आप यहां पर। यहां पे करेक्ट आंसर होगा 299। कितनी थी भैया? 299, तो इसको भूलना नहीं है, 298 नहीं होगा। ठीक है, कंफ्यूज करने के लिए आपको ऐसे क्वेश्चन दिए जाते हैं। आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। When was the first meeting of the Constituent Assembly held? संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई थी? 15 अगस्त 1947, 26 नवंबर 1949, 9 दिसंबर 1946, 26 जनवरी 1930। लोग यहां कह रहे हैं सर सी ऑप्शन होगा 333। हाँ Shreyan, good morning, happy Republic Day, फटाफट से जुड़ जाइए। रिम्पा ने कहा है sir 9 December, okay. Prasannajeet very good, Minhaj, Manisha very good. यहां पे करेक्ट आंसर होगा 9 दिसंबर 1946। क्या होगा? 9 दिसंबर 1946। सेवन सेकंड जो हुई थी वो कब हुई थी? 11 दिसंबर 1946। ठीक है, फिर उसके बाद कब हुई थी? 13 दिसंबर 1946। ये भी याद रखेंगे। ठीक है, वेरी गुड। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, the first session of the Constituent Assembly of India was held in which of the following cities? Bharat की संविधान सभा का पहला सत्र निम्नलिखित में से किस शहर में आयोजित किया गया था? बॉम्बे, मद्रास, कलकत्ता, दिल्ली। अभी आपसे पूछा गया था कब हुई थी, तो आपने बताया 9 दिसंबर। अब पूछ रहे हैं भैया कहां पर हुई थी, बताइए कहां पर हुई थी। लोग कह रहे हैं सर ए, मतलब बॉम्बे कह रहे हैं, कुछ लोग दिल्ली कह रहे हैं, गिरीश कह रहे हैं सर मुंबई, साक्षी कह रही है दिल्ली। मतलब फिर से आप लोगों ने इस क्वेश्चन को कतई जहर बना दिया है। क्या बना दिया? कतई जहर। ठीक है, तो यहां पर देखिए कंफ्यूजन आ गया आप लोगों को। शुभ्रा ने कहा है सर दिल्ली 100%। करेक्ट आंसर भैया दिल्ली होगा। जब शुभ्रा ने कह दिया 100% तो गलत कैसे होगा? वेरी गुड शुभ्रा। हाँ Swati D is the correct answer, very good Neelu. चलिए आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। The national flag was adopted by the Constituent Assembly on, संविधान सभा द्वारा राष्ट्रीय ध्वज को कब अपनाया गया था? 15 अगस्त 1947, 22 जुलाई 1947, 26 जनवरी 1950 और 24 जनवरी 1950।
यहां पे लोग कह रहे हैं सर 22 जुलाई, 22 जुलाई 1947। शुभ्रा, साक्षी, राखी, नीलू, शिवानी, रिम्पा, मनीषा, बहुत बढ़िया। यहां पे करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा 22 जुलाई 1947। आज हम फ्लैग के बारे में ए टू जेड क्वेश्चन कर लेंगे, ए टू जेड। क्यों? क्योंकि आज है गणतंत्र दिवस स्पेशल, जहां पर हमें कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली, अपने फ्लैग, नेशनल एंथम के बारे में तो पता ही होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं। The saffron colour of the Indian national flag symbolises, भारतीय राष्ट्रीय ध्वज को केसरिया रंग डैश का प्रतीक है, truth, strength and courage, prosperity और डिटर्मिनेशन। यहां पर केतन ने सबसे पहले रिप्लाई किया है, देन पुष्पा ने रिप्लाई किया है, ऑप्शन नंबर टू कह रहे हैं, ठीक है। ऑप्शन आशुतोष, श्रुति, विशाल, ज्योति, बहुत बढ़िया अमित। यहां पे करेक्ट आंसर होगा स्ट्रेंथ एंड करेज। भैया इंडियन फ्लैग में जो सबसे ऊपर कलर होता है वो होता है सेफ्रॉन। कौन सा होता है? सेफ्रॉन, जिसको कहते हैं नारंगी। सेकंड होता है व्हाइट, कौन सा होता है? व्हाइट, ठीक है। फिर उसके बाद होता है ग्रीन। तो आपने बता तो दिया कि सेफ्रॉन का मतलब क्या है, व्हाइट का देखिए मतलब क्या है, पीस। क्या है? पीस, शांति। और ग्रीन का मतलब क्या है, जल्दी बताएंगे। ग्रीन का सिंबलाइज क्या है, ग्रीन कलर क्या सिंबलाइज करता है? हाँ, व्हाइट पीस एंड ट्रुथ दोनों हैं, ठीक है। अरे भाई यहां पर ये वाला पीस नहीं आएगा, ये पीस नहीं होगा, ठीक है, ये तो टुकड़े वाला पीस है, शांति वाला पीस आएगा भैया, शांति वाला। हाँ <laughs> यहां पर बोल रहे हैं, ठीक है, प्रॉस्पेरिटी, प्रॉस्पेरिटी, प्रॉस्पेरिटी आ गया ग्रीन के लिए, वेरी गुड। यहां पे करेक्ट आंसर जो होगा वो प्रॉस्पेरिटी होगा, ठीक है, समृद्धि। क्या समृद्धि, वेरी गुड राखी, बहुत बढ़िया। अगले प्रश्न पे बढ़ेंगे, अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, the shape of our national flag is rectangular, what is the ratio of its length and breadth. हमारे राष्ट्रीय ध्वज का आकार आयताकार है, इसकी लंबाई और चौड़ाई का अनुपात क्या है? दो इस टू एक, three is to four, five is to three और थ्री इस टू टू। यहां पे सभी ने जवाब दिया है, साई, श्रुति, मनीषा, प्रसन्नजीत, साथी, कविता, पुष्पा, विहान, बहुत बढ़िया। यहां पे करेक्ट जवाब जो होगा वो थ्री इस टू टू होगा। पर एग्जाम में आपके साथ कंफ्यूजन करते हैं, गेम खेलते हैं एसएससी वाले और रेलवे वाले, वो क्या करते हैं, वो पता है उनको कि बच्चे ने रट रखा है थ्री इस टू टू, तो वो वहां पे क्या करते हैं, ब्रेथ इनटू लेंथ कर देते हैं, मतलब टू इस टू थ्री आंसर हो जाएगा क्योंकि लेंथ बाद में है, ठीक है। तो कंफ्यूज आपको करेंगे वो इस तरह से, तो इसका याद रखना है आपको।
ठीक है, हाँ बहुत बढ़िया। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। When did the Indian Constitutional Assembly adopt the Constitution? भारतीय संविधान सभा ने संविधान कब अपनाया था? 26 नवंबर 1949, 26 जनवरी 1950, 26 नवंबर 1950 और 26 जनवरी उन्नीस सौ उनचास। यहां पर फिर से कंफ्यूजन आएगा। सौरभ ने कहा है सर सी ऑप्शन के साथ जा रहे हैं, ठीक है। बाकी लोग को देखते हैं, उनचास के साथ जा रहे हैं, कुछ 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास के साथ जा रहे हैं, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए ए ए आ रहा है यहां पर करेक्ट। प्रसन्नजीत आप बिल्कुल सही हैं। नीलू यहां पर आप करेक्ट नहीं हैं क्योंकि आप 1950 कह रहे हो, लेकिन यहां पे करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास। Very good, A option is correct. ठीक है, फटाफट से गाइस एक बार शेयर कर दीजिए और लाइक कर दीजिए, जिससे ज्यादा से ज्यादा जो है योद्धा जुड़े और असली योद्धा के बारे में जाने, जिन्होंने हमें गणतंत्र दिलाया, जिन्होंने हमें 15 अगस्त को आजादी दिलाई। ठीक है, हाँ वेरी गुड। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। On 26 January 1950 doctor Rajendra Prasad unfurled the national flag at stadium that was formerly known as stadium. 26 जनवरी 1950 को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने एक स्टेडियम में राष्ट्रीय ध्वज फहराया, जिसे पहले स्टेडियम के रूप में जाना जाता है। छत्रसाल, इरविन, टा, टाकोत्रा और हरबक्स। यहां पे बोल रहे हैं टाकोत्रा होगा, रिम्पा कह रही है इरविन होगा, सौरभ ने कहा है सर इरविन, कविता कह रही नहीं सर सी ऑप्शन होगा, इरविन इरविन आ रहे हैं लोगों के यहां पर। वेरी गुड रुखसार, यहां पे करेक्ट आंसर इरविन होगा। क्या होगा? इरविन होगा, इसमें मत कंफ्यूज होना, ठीक है, याद रखेंगे बिल्कुल। Irwin is the correct answer, only short Rukhsar. ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। What is the approximate playing time of the full version of Indian national anthem? भारतीय राष्ट्रीय गान के पूर्ण संस्करण का अनु, अनुमानित गायन अवधि क्या है? 48 सेकंड, बासठ सेकंड, बावन सेकंड और अड़सठ सेकंड। यहां पे प्रसन्नजीत ने कहा है सर 52, गरिमा, रिम्पा, सौरभ, श्रुति, प्रसन्नजीत, राहुल, भाई सबके आंसर बहुत तेजी से जा रहे हैं। मनीषा वेरी गुड। यहां पे करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा बावन सेकंड। हमें क्या कहा गया है, बावन सेकंड में हमें नेशनल एंथम खत्म कर देनी चाहिए। और अब तो क्या रूल है आपको पता होना चाहिए, अगर आप मल्टीप्लेक्स में जाते हो, मतलब सिनेप्लेक्स में जाते हो, वहां पर आपको सबसे पहले नेशनल एंथम किया जाता है, वो भी याद रखना है, ठीक है।
चलिए आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, name the freedom fighter who designed and handle over the tricolour which later become the national flag to Mohandas Karamchand Gandhi. उस स्वतंत्रता सेनानी का नाम बताइए जिसने तिरंगे, जो बाद में राष्ट्रीय ध्वज बन गया, को डिजाइन किया और मोहनदास करमचंद गांधी को सौंप दिया। पिंगली वेंकैया, अयद्वरा, मुंतुरी और गोतीपति। यहां पर आ गया है खुशी, पुष्पा, आलक, साथी, शुभम, सुचिता, प्रणव, रिम्पा, very good, Kumar, Pranav, Saurabh, Praveen, very good. यहां पे करेक्ट आंसर होगा पिंगली वेंकैया। इन्होंने ही अपना फर्स्ट जो फ्लैग डिजाइन था, मतलब वो इन्होंने ही किया था, तो इनका नाम जरूर याद रखेंगे, ठीक है। इनकी वजह से आज हम जो बार बार मॉडिफाइड फ्लैग देख रहे हैं, जस्ट बिकॉज ऑफ हिम, क्योंकि इन्होंने डिजाइंड पहले फ्लैग को किया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Who was the interim chairman of the Indian Constituent Assembly? भारतीय घटक विधानसभा के अंतरिम अध्यक्ष कौन थे? अंबेडकर जी, राजेंद्र प्रसाद जी, पंडित नेहरू जी और सच्चिदानंद सिन्हा जी। बताइए। यहां पर प्रसन्नजीत ने कहा है सर डी, कुछ लोग कह रहे हैं सर यहां पे मतलब बी बी ऑप्शन आ रहा है। कंफ्यूजन ही कंफ्यूजन है, सॉल्यूशन कुछ पता नहीं। सॉल्यूशन जो मिला तो साला क्वेश्चन क्या था पता नहीं। यहां पर कंफ्यूजन हो गई लोगों को, कंफ्यूजन हो गई क्योंकि यहां पर लोग कह रहे हैं डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ठीक है। क्यों? क्योंकि उनको पता है कि यही होगा, लेकिन उन्होंने क्वेश्चन में ध्यान से नहीं पढ़ा कि इंटरिम पूछा है। हाँ, जब इंटरिम पूछा है तो सच्चिदानंद सिन्हा होगा, यही तो टेम्परेरी थे भैया। राजेंद्र प्रसाद जी तो परमानेंट हो गए थे। कौन हो गए थे? परमानेंट। मतलब नाइन्थ दिसंबर को जो हुई पहली इनकी सम्मेलन, उसमें सच्चिदानंद सिन्हा जी थे, ठीक है, वो टेम्परेरी थे। लेकिन जब सेकंड हुई इलेवन दिसंबर को, तब राजेंद्र प्रसाद जी थे एज अ परमानेंट, ठीक है। तो ये याद रखेंगे। बहुत बढ़िया, फोर इज एब्सोल्युटली राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं, वेरी गुड ज्योति। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। Resolution of Purna Swaraj was passed on 26 January 1930 at. Purna Swaraj का प्रस्ताव 26 जनवरी 1930 को डैश में पारित किया गया था। हरिपुर, लाहौर, कराची और कलकत्ता। यहां पे लोगों के आ रहे हैं सर बी ऑप्शन, मतलब लाहौर के साथ जा रहे हैं। श्रुति, सौरभ, प्रसन्नजीत, रिम्पा, ज्योति, स्वाति, शुभ्रा, बहुत बढ़िया रुखसार। यहां पे करेक्ट आंसर होगा लाहौर। भैया 1930 में 26 जनवरी को क्या लिया गया रेजोल्यूशन पूर्ण स्वराज का, वहां पे फ्लैग लहराया गया। कहां पर? लाहौर में। कहां पर? लाहौर में। कौन सी नदी के किनारे? फटाफट से बताएंगे, रावी नदी थी कि नहीं थी?
हाँ बहुत बढ़िया। हाँ चलिए यहां पर अमित कह रहे टू, रावी नदी, सौरभ ने बता दिया है, प्रसन्नजीत ने भी बता दिया है, वेरी गुड रिम्पा। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, Who was the last British Governor General who addressed the Constituent Assembly? संविधान सभा को संबोधित करने वाले अंतिम ब्रिटिश गवर्नर जनरल कौन थे? Lord Attlee, Lord Mountbatten, Lord Bentinck और नन ऑफ द अबव। यहां पे आ गए हैं कि माउंटबेटन, माउंटबेटन सबने लिख दिया है, बहुत बढ़िया। देखते हैं किसका सही जवाब है। यहां पर होगा लॉर्ड माउंटबेटन। बहुत बढ़िया, सारे लोग इसको छल्ली छल्ली कर दिए हैं भैया, इनको तो छल्ली छल्ली करना बनता है। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। The words Satyamev Jayate inscribed below the base plate of the emblem who, ठीक है, emblem of India have been taken from which one of the following? सत्यमेव जयते शब्द भारत के प्रतीक चिन्ह की आधार प्लेट के नीचे खुदा हुआ है, निम्नलिखित में से किसमें से लिया गया है? मुंडक उपनिषद, ऋग्वेद, भागवत गीता और वाल्मीकि रामायण। यहां पे लोगों को कोई भी कंफ्यूजन नहीं होगा क्योंकि ये योद्धाओं के लिए तो इजी क्वेश्चन हो गया, क्योंकि यहां पे करेक्ट आंसर होगा मुंडक उपनिषद। ठीक है, कितने उपनिषद हैं? 108 उपनिषद हैं, ये भी याद रखेंगे। ठीक है, ऋग्वेद यहां पर दिया हुआ है तो आपको पता होना चाहिए कि ये ओल्डेस्ट वेदा है। ठीक है, इसके बारे में हम हिस्ट्री की क्लास में ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। Which of the following constitutional amendment act is known as mini constitution? निम्नलिखित में से किस संविधान संशोधन अधिनियम को छोटा संविधान कहा जाता है? 41st, 42nd, 43rd और 44th। यहां पे बोल रहे हैं 42nd, 42nd आ रहा है भाई, कोई 44 भी बोलो <laughs> तभी तो कहेंगे कि गलत कहा है इन्होंने, पर यहां पर सभी लोगों के सही है। बहुत बढ़िया, शाबाश योद्धाओं। यहां पे करेक्ट आंसर होगा 42nd अमेंडमेंट एक्ट। भैया इसमें बहुत सारी चीजें अमेंड की गई थी, फंडामेंटल ड्यूटी, फिर अपन को सोवरेन, सोशलिस्ट और इंटीग्रिटी भी तो ऐड की गई प्रियम्बल में, ये भी याद रखेंगे। ठीक है, ये बहुत बार पूछता है। <laughs> हाँ अलग कोई बात नहीं, गलत हमें आंसर क्यों देना है, सही आंसर ही देंगे। ठीक है, सारे लोग बिल्कुल सही हैं। आगे बढ़ेंगे, लेकिन एक बार फटाफट से गाइस यहां पे शेयर कर दो और लाइक कर दो, क्योंकि अभी तो और मजा आने वाला है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, the Sardar Vallabh Bhai Patel National Police Academy is located near. Sardar Vallabh Bhai Patel राष्ट्रीय पुलिस अकादमी कहां पर स्थित है? हैदराबाद, पुणे, भोपाल, चंडीगढ़। फटाफट से बताएंगे। सभी ने बताया sir A option, A option Saurabh बोल रहे हैं, मतलब हैदराबाद के साथ जा रहे हैं।
सौरभ, अनुज, राखी, मीना, मनीषा, मीनाक्षी, प्रदीप, बहुत बढ़िया। यहां पे करेक्ट आंसर होगा हैदराबाद। अब आपको बताना है लबासना कहां पर है भैया, लबासना कहां पर है? लबासना जल्दी से बताएंगे सभी लोग। यहां पर अभी किसी का भी आंसर नहीं आया। अब आ रहा है यहां पर कि सर देहरादून, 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 उत्तराखंड, बहुत बढ़िया। चलिए उत्तराखंड आ गया है आंसर, तो सभी लोग नोट डाउन कर लेंगे कि ये उत्तराखंड में है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है which of the following is appointed by the president? निम्नलिखित में से कौन राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किया जाता है? Chief justice of India, election commissioner, जजेस of the supreme court and high court, all of the above. Favourite option आ गया, हाँ फेवरेट ऑप्शन आ गए सबके। सौरभ ने कहा ऑल, विकल्प कह रहे ऑल, स्वाति, राखी, ओ भाई मारो, मतलब आप लोगों ने ऑल देखा नहीं और ऑल टिक कर दिया और ऑल यहां पे बिल्कुल सही है, वेरी गुड। चलिए, लेकिन याद क्या रखना है कि 40% गलत भी होता है, हम ऑप्शन पढ़ के देंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। Who was the chairman of the first finance commission of India? Bharat के पहले वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? केसी नियोगी, महावीर त्यागी, के संथनम और वाई बी छवन। फटाफट बताएंगे सारे के सारे लोग, देखते हैं किसका जवाब सही होता है। यहां पर लोगों को आ रहा है सर केसी, मतलब कहां पर जा रहे हो भैया? पहले ऑप्शन के साथ जा रहे हैं सभी लोग, केसी नियोगी, केसी नियोगी। तो यहां पर करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा केसी नियोगी। बहुत बढ़िया, ये पहले चेयरमैन बने फाइनेंस कमीशन के, और हमें पता है फाइनेंस कमीशन भैया आर्टिकल 280 में है। कई बार पूछा गया एसएससी में क्वेश्चन ये वाला, और रेलवे में तो भर भर के पूछ रहे हैं। आर्टिकल से रिलेटेड तो क्वेश्चन भर भर के आ रहे हैं। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। अगला प्रश्न है what does the term quo warranto means? अधिकार पूछा शब्द का क्या अर्थ है? To be certified, to have the body of, we command, by what authority. यहां पर देखते हैं सौरभ कह रहे हैं सी, कुछ लोग कह रहे हैं डी। ओके सौरभ, नहीं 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 नहीं, सी कैसे होगा? D is the, okay D आ रहे हैं अभी, yes D is the correct answer, क्योंकि हम पूछते हैं भाई किस हक से बैठे हो, बाय what authority. Quo warranto पूछता है कि आप किस हक से इस पद पर हैं। We command किसमें आता है? मैंडमस में। किसमें आता है? मैंडमस में। क्यों? क्योंकि वहां पर हम पूछते हैं कि आप अपनी ड्यूटी क्यों नहीं कर रहे हो, हम कमांड करते हैं, बोलते हैं कि भैया आप अपनी ड्यूटी करिए, ठीक है। हाँ, D is the correct answer. कोई बात नहीं, गलती से गलती होती है, लेकिन सीखना भी तो जरूरी है। आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक बार हम देखना चाहेंगे, रिपब्लिक डे स्पेशल लेकर आया है आपके लिए testbook, जहां पर आपको 399 में ईयरली पास मिल रहा है। वहां पर आप 470 प्लस एग्जाम की तैयारी कर सकते हो विद 33,000 मॉक टेस्ट के साथ। और इस पास को जब आप खरीद रहे हो तो कोड यूज करिएगा GAMPAS, जो कि मेरा कोड है GAMPASS, जहां पर आपको 15% का क्या मिलेगा, डिस्काउंट मिलेगा। और ये कैसे खरीदना है एक बार वो हम देख लेते हैं। तो आप सिंपली गूगल पे जाइए, यूट्यूब ओपन करिए, testbook के पेज पे चले आइए, कोई सा भी वीडियो ओपन कर लीजिए। चलिए ये अपनी लाइव क्लास है, यहां पर हमें सिर्फ डिस्क्रिप्शन पे जाना है। डिस्क्रिप्शन पे जैसे ही जाएंगे आप देख पा रहे होंगे टीचर लिंक यहां पर दिया है, इसको सिंपली क्लिक करना है और एक नया पेज ओपन होगा जिसको कहा जाता है भैया मंथली testbook 299 में, ईयरली testbook 399 और Lifetime Testbook 599। अब यहां पर सिर्फ अप्लाई कोड करेंगे और कोड क्या है अपना, GAMPASS, और सिर्फ अप्लाई कर देना है। अप्लाई करते ही आप देखोगे सारे के सारे आपको डिस्काउंटेड रेट आ जाएंगे। तो गाइस आज ही मॉक लगाएं, क्योंकि अगर हम मैदान में उतरेंगे नहीं हमें पता कैसे चलेगा कि हमारे दुश्मन की ताकत कितनी है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अपनी पीपीटी पे वापस आते हैं और मैं इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूं, पेन सिलेक्ट करते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर यह रहा, Jammu and Kashmir became the part of India through. Jammu और कश्मीर किसके माध्यम से भारत का हिस्सा बन गया? Instrument of accession, instrument of instruction, Jammu and Kashmir peace accord और प्लेबिसाइट। रिम्पा कह रहे हैं टू यहां पर आ रहा है, मतलब इंस्ट्रूमेंट ऑफ इंस्ट्रक्शन। कई लोग कह रहे हैं सर सी होगा। गिरीश ने कहा है सर ए, फ्यूचर ने कहा है सर ए, असेशन, रंजन, राखी, बहुत बढ़िया, आप लोग बिल्कुल करेक्ट आंसर दे रहे हो, वेरी गुड। यहां पे वेरी गुड गिरीश, यहां पे करेक्ट आंसर होगा इंस्ट्रूमेंट ऑफ असेशन, अधिमिलन पत्र से हुआ था, ठीक है, वेरी गुड। चलिए यहां पर जिंदगी भी आ गए हैं, आ गई है। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, Who among the following was the first Chief Justice of India? निम्नलिखित में से कौन भारत के पहले मुख्य न्यायाधीश थे? एम पतंजलि, मेहरचंद, हीरालाल जे कनिया और एस आर दास। यहां पे लोग कह रहे हैं सर ऑप्शन नंबर ए मतलब एच जे कनिया, एच जे कनिया सभी लोग लिख रहे हैं।
बहुत बढ़िया, यहां पर करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा एच जे कनिया, ठीक है। और यहां पर पतंजलि जी तो बिल्कुल नहीं होंगे, ठीक है, कुछ लोग बोल रहे हैं नहीं नहीं, C is the correct answer. आगे बढ़ेंगे और आपको पता होना चाहिए कि देखिए चीफ जस्टिस की बात की गई है तो मतलब सुप्रीम कोर्ट में कितने होते हैं? तीन, जिसमें से एक चीफ जस्टिस होता है, बाकी क्या होते हैं? जस्टिस होते हैं। और देखिए, और यहां पर 124 में मेंशन्ड है सुप्रीम कोर्ट के बारे में, कहां पर? 124 में, यह भी याद रखना है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, Which of the following schedule of the Constitution of India embodies three list union, state and concurrent? Bharat के संविधान के निम्नलिखित अनुसूचियों में से कौन तीन सूचियों संघ राज्य और समवर्ती का प्रतिनिधित्व करता है? सेकंड, नाइन्थ, सिक्स्थ और सेवंथ। यहां पे सौरभ बोल रहे sir seven, seven D option आ रहा है सभी के, कोई गलत बोल रहा है क्या? कोई तो गलत बोलो। <laughs> नहीं नहीं, आज सबने ठान क्या है सर गणतंत्र दिवस में हम सारे आंसर सही देंगे, ऐसा है क्या? चलिए बिल्कुल, यहां पे करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा सेवंथ। अपन ने इसके लिए एक ट्रिक याद की थी, वो आप सभी को याद होगी, वो थी क्या? टीयर्स ऑफ ओल्ड पीएम। क्या था? टीयर्स ऑफ ओल्ड पीएम, ठीक है भैया, पुराने प्रधानमंत्री के आंसू, मतलब टी से टेरिटरी, किसकी? यूनियन टेरिटरी की बात करता है। फिर ई से एमोल्यूमेंट्स, एमोल्यूमेंट्स को ही हम क्या कहते हैं? सैलरी, ठीक है। ए से अफर्मेशन, क्या अफर्मेशन मतलब ओथ, क्या ओथ। आर से राज्यसभा सीट, ठीक है, आर से राज्यसभा सीट। एस से शेड्यूल एरिया, क्या शेड्यूल एरिया। ओ से अदर शेड्यूल एरिया, मतलब जो अपने मेघालय और उस तरफ है, ठीक है, अदर शेड्यूल एरिया। एफ से आपका फेडरल आ जाएगा, जहां पर कॉन्करेंट लिस्ट, यूनियन लिस्ट और स्टेट लिस्ट आएगा। ओ से ऑफिशियल लैंग्वेज, ठीक है, ऑफिशियल, सॉरी हाँ ऑफिशियल। एल से आएगा आपका लैंड डिस्ट्रीब्यूशन, लैंड के लिए। डी से आएगा एंटी डिफेक्शन, ठीक है, पी से आएगा पंचायत और एम से आएगा म्युनिसिपैलिटी। कोई भी इसको भूलेंगे नहीं। हाँ, यहां पे तो लोगों ने लिख भी दिया कि सर अभी तो 161 और 52 सब्जेक्ट्स हैं, ये भी याद है हमें तो। बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। अगला question, the first national flag of the Indian is said have hoisted at dash in 1906। कहा जाता है कि भारत का पहला राष्ट्रीय ध्वज 1906 में डैश पर फहराया गया था। पटना, कोलकाता, न्यू दिल्ली और अहमदाबाद। सभी के आगे सुदीप, कोलकाता, कोलकाता, कोलकाता आ रहा है, दीपक, दीपांश, रिम्पा, मोहम्मद, बहुत बढ़िया। यहां पे करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर 2 कोलकाता, ठीक है। सेकंड कब किया गया था? सेकंड बताइए, बताइए फटाक से।
सेकंड किसने किया था और कब किया गया था? अभी यहां कोलकाता बिल्कुल सही है, कविता, प्रशांत, आशुतोष, ठीक है। 1930 में नहीं किया गया था किसी का भी। हाँ, यहां पर मोहम्मद फैजान ने बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया है, वेरी गुड मोहम्मद। यहां पर मैं फैजान का नाम लिखना चाहूंगा, बहुत अच्छे से बताया है उन्होंने। 1907 में किया गया था, जहां पर मैडम कामा ने किया था। बिल्कुल याद रखेंगे, बिल्कुल भी भूलना नहीं है, ठीक है, बहुत बढ़िया। 1907, वेरी गुड प्रसन्नजीत। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, election to the constituent assembly was held in the year. संविधान सभा का चुनाव डैश वर्ष में आयोजित किए गए थे, 1945, 42, 41 और 46। यहां पर आ रहा है सुदीप कह रहे हैं सर डी, मतलब 46 की बात कर रहे हैं। सभी क्या आ रहे हैं 4, प्रियांशु, स्वाति, कुछ लोग 41 कह रहे हैं, कुछ लोग 46 कह रहे हैं, श्वेता, सोनाली, विकल्प। चलिए यहां पे करेक्ट आंसर लेकिन ऑप्शन नंबर डी होगा। सभी लोगों ने करेक्ट आंसर दिया है, बहुत बढ़िया। एक बार गाइस यहां पर सभी लोग शेयर करिए और लाइक कर दीजिए। देखिए अभी आप हैं 185 लाइव, लेकिन लाइक सिर्फ 134, इसको फटाफट से 160 कर देते हैं। हाँ चलिए 46 राइट है। आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। The idea of including emergency provision in the constitution of India has been borrowed from the. Bharat के संविधान में आपातकालीन प्रावधानों को शामिल करने के विचार से उधार लिया गया है। Constitution of Canada, government of India act 1935, government sorry constitution of Ireland और constitution ऑफ यूएसए। यहां पर कंफ्यूज मत होइएगा, खैर आप कंफ्यूज नहीं होंगे क्योंकि वो ऑप्शन में नहीं है। अगर यहां पर जर्मनी लिख देता तो बहुत से लोग कंफ्यूज हो जाते। क्या हो जाते? कंफ्यूज। फिर भी करेक्ट आंसर हमारा क्या होता? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935। जर्मनी से क्या लिया गया था? सस्पेंशन ऑफ फंडामेंटल राइट। क्या लिया गया था? Suspension of fundamental right in emergency. तो बहुत से लोग ये इमरजेंसी पढ़कर इसको टिक लगाते हैं, लेकिन ऐसा नहीं करना है। वेरी गुड। को आयरलैंड से हमने क्या लिया था? डीपीएसपी लिया था। क्या लिया था? Directive principle of state policy, DPSP, ठीक है। Constitution ऑफ यूएसए से हमने क्या लिया है? फंडामेंटल राइट, ये भी नहीं भूलना है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, Which article of the Constitution of India is related to the joint session of Parliament? Bharat के संविधान का कौन सा अनुच्छेद संसद के संयुक्त सत्र से संबंधित है? 72, 102, 108 और 111। लोगों के आगे सर एक से आठ, एक से आठ सभी साथ।
बिल्कुल सही, यहां पे करेक्ट आंसर होगा 108। अब कैसे याद करें इसको, यहां पे ज्वाइंट सेशन की बात कर रहा है, मतलब सबके साथ बैठना है, मतलब 108 सबके साथ, 108 सबके साथ, ठीक है। तो इस तरह से हम याद कर लेंगे, ठीक है, बहुत बढ़िया। इसमें क्या होता है भैया, ज्वाइंट सेशन में क्या होता है, बुलाता कौन है, बुलाते तो भैया प्रेसिडेंट है ज्वाइंट सेशन को, लेकिन इसको प्रिसाइड कौन करता है बताइए फटाफट से। हाँ, यहां पर लोगों ने बता दिया कि सर यहां पर स्पीकर ऑफ लोकसभा प्रिसाइड करते हैं। बहुत बढ़िया, वेरी गुड दोस्तों, आगे बढ़ेंगे। वेरी गुड सुरभि, प्रशांत, मनीषा, शुभम, चलिए आगे बढ़ते हैं। Who was the permanent president of Constituent Assembly? संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष कौन था? जवाहरलाल नेहरू, राजेंद्र प्रसाद, सच्चिदानंद सिन्हा और के एम मुंशी। अब इसको ध्यान से पढ़ेंगे सभी लोग और करेक्ट आंसर देंगे। यहाँ पे अभी सबके आ रहे हैं राजेंद्र प्रसाद, राजेंद्र प्रसाद, जी हाँ, यहाँ पे राजेंद्र प्रसाद बिल्कुल सही होंगे, क्योंकि यहाँ पे अब परमानेंट की बात कर दिया है, ना ही इंटरिम कहा है ना ही टेम्परेरी, तो ठीक है, यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा राजेंद्र प्रसाद। हमने डिस्कस कर लिया है, 13 दिसंबर को इन्होंने प्रिसाइड किया था, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, सॉरी 11 दिसंबर को, वेरी गुड। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। Which constitution provision was not borrowed by the constitution from the Australia constitution? कौन सा संवैधानिक प्रावधान भारतीय संविधान द्वारा ऑस्ट्रेलिया संविधान से नहीं लिया गया था? Directive principle of state policy, concurrent list, joint sitting of the two houses of freedom of trade and commerce. अभी डिस्कस किया है, सभी लोग सही आंसर देंगे। हाँ दीप गुड मॉर्निंग, फटाफट से जुड़ जाइए यहाँ पे, बिल्कुल A is the correct answer, क्योंकि हमने अभी देखा कि इसको तो आयरलैंड से लिया गया था, ठीक है, बाकी सारी चीजें ऑस्ट्रेलिया से ली गई हैं। जॉइंट सिटिंग देख लीजिए, जॉइंट सिटिंग जो कि हमने पढ़ा 108, ठीक है, कॉन्करेंट लिस्ट हमने शेड्यूल अभी पढ़ा, इसके कौन से शेड्यूल में है, ठीक है, ये याद रखेंगे। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। The national song of India is, Bharat का राष्ट्रीय गीत डैश है, जनगण मन, सारे जहां से अच्छा, वंदे मातरम और नन ऑफ these. Confuse तो नहीं होना चाहिए क्योंकि आज गणतंत्र दिवस है। देखते हैं किसका आता है। यहाँ पे सभी ने कह दिया sir Vande Mataram, Vande Mataram, Vande Mataram, very good, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। यहां पे करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा वंदे मातरम। भैया ने नेशनल सॉन्ग है तो जनगण मन क्या है, वो हमारा क्या है, नेशनल एंथम है, ठीक है। इसके बारे में अभी हमने पढ़ा कि इसको बावन सेकंड के लिए मतलब किया जाता है, बावन सेकंड में कंप्लीट किया जाता है। आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। Which of the following does not come under the child labour? निम्नलिखित में से कौन बाल श्रम के अंतर्गत नहीं आता है? Children working in factories, children working in grocery shop, children working in hotels, children working in their agricultural field.
यहां पर लोगों ने कहा है सर डी डी ऑप्शन आ रहा है। विकल्प, दीप्ति, सौरभ, शुभम, सिद्धि, आशुतोष, नेहा, बहुत बढ़िया। यहां पे करेक्ट आंसर होगा फोर्थ। जब खुद के खेत में काम अगर कर रहा है वो बच्चा तो उसे हम चाइल्ड लेबर के अंतर्गत में नहीं मानेंगे। बाकी अगर वो फैक्ट्री में काम कर रहा है या ग्रोसरी शॉप में कर रहा है या होटल में, तो वो चाइल्ड लेबर के अंतर्गत आएगा। तो मतलब 14 साल से नीचे के बच्चों को अगर हम यहां पे इन्वॉल्व करेंगे तो वो चाइल्ड लेबर के अंतर्गत आएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। How much time taken by the Constituent Assembly to finalize the Constitution? संविधान को अंतिम रूप देने के लिए संविधान सभा द्वारा कितना समय लिया गया था? दो साल ग्यारह महीने ग्यारह दिन, दो साल ग्यारह महीने तेरह दिन, दो साल ग्यारह महीने पंद्रह दिन, दो साल ग्यारह महीने और अठारह दिन। मतलब दो साल ग्यारह महीने तो सभी जगह कॉमन है। दिन अगर आपको याद है तो आप सही टिक लगाएंगे। यहां पर डी डी आ गया है, मतलब सबको याद है भैया, सबको याद है कि सर दो साल ग्यारह महीने अठारह दिन लगे थे। अब आज सोच सकते हो जो हम गणतंत्र दिवस बना रहे हैं, जो हमारे पास संविधान है, उसके लिए कितना परिश्रम किया गया। हम एक एग्जाम की तैयारी करते हैं, तीन महीने में छह महीने में थकने की बात करते हैं, लेकिन यहां पे तो सिर्फ संविधान बनाने में ही दो साल ग्यारह महीने अठारह दिन लग गए। जब ये परिश्रम कर सकते हैं तो हम भी तो परिश्रम कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। Indian national song is taken from, भारतीय राष्ट्रीय गीत डैश से लिया गया। गीतांजलि, दुर्गेश नंदिनी, भारत विद्यात और आनंद मठ। यहां पर सौरभ ने कहा है सर डी, सुदीप डी के साथ जा रहे हैं। वॉरियर गीतांजलि कैसे होगा? गीतांजलि करेक्ट नहीं है, यहां पर करेक्ट है आनंद मठ। बहुत बढ़िया। गीतांजलि की तो किसकी बुक है ये? रविंद्रनाथ टैगोर जी की बुक है। क्या है? रविंद्रनाथ टैगोर जी की। इस बुक की वजह से भैया इनको मिला था क्या? नोबेल प्राइज। ठीक है, ये भी याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपके सामने, the constitution of India came into force on 26 January 1950, which act और गवर्निंग डॉक्यूमेंट did it replace? Bharat का संविधान उन्नीस सौ छब्बीस जनवरी 1950 को लागू हुआ था, किस अधिनियम या शासन दस्तावेज को इसने प्रतिस्थापित किया? Government of India act 1858, government of India act 1935, Indian council act 1892 और रेगुलेटिंग एक्ट 1773। यहां पे डिविलियर्स भी आ गए हैं सर कि यहां पर 1935 होगा। श्रुति कह रहे हैं, रिम्पा कह रहे हैं, बहुत बढ़िया। यहां पर करेक्ट आंसर है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935। इसने किसको रिप्लेस कर दिया भैया? गवर्नमेंट जीओआई 1935। आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न, Hindi became the official language of India on 26 January dash. 26 January dash को हिंदी भारत की आधिकारिक भाषा बन गई। उन्नीस सौ पैंसठ, उन्नीस सौ चौसठ, उन्नीस सौ और 1950। बताइए, यहां पर डी डी ऑप्शन आ रहा है सर, 1965 भी कई लोग कह रहे हैं, मतलब दो ऑप्शन में कंफ्यूजन है, 1950 और 1965 में, लेकिन यहां पर करेक्ट बहुत से लोगों का आ रहा है, ये करेक्ट आंसर होगा 1950। अब देखिए ऑफिशियल लैंग्वेज की बात की गई है तो ये शेड्यूल किसमें है? एट्थ शेड्यूल में, ये याद रखेंगे एट्थ शेड्यूल में, ठीक है। कितनी लैंग्वेज है? 22 है, पहले कितनी थी? 14 थी, ठीक है। ऑफिशियल लैंग्वेज तो 22 है, क्लासिकल लैंग्वेज कितनी है ये हमने पढ़ा था, ये आपका होमवर्क रहेगा। क्लासिकल लैंग्वेज 6 है, ये मैं बता देता हूं, लेकिन कौन कौन सी है ये पहला होमवर्क है। सारे के सारे लोग कमेंट बॉक्स पे इसको लिखेंगे, फिर मैं नेक्स्ट क्लास में डिक्लेयर करूंगा कि किसने करेक्ट आंसर दिए हैं, ठीक है। हाँ, क्लासिकल 6 है, आपको लिखना है कौन सा करेक्ट होगा, ठीक है। आगे बढ़ेंगे। According to the Constitution of India, which house of parliament passes the Constitution Amendment Bill? Bharat के संविधान के अनुसार संसद का कौन सा सदन संविधान संशोधन विधेयक पारित करता है? Both upper and lower house और together, lower house, upper house, both upper and lower house separately. ध्यान से पढ़िएगा, कंफ्यूजन होगा, थोड़ा सा जहरीला क्वेश्चन है, बहुत से लोग कंफ्यूज हो गए हैं ऑलरेडी। हाँ भैया, ऑप्शन कई लोग बी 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 बोल रहे हैं, कई लोग क्या बोल रहे हैं, डी बोल रहे हैं, बोथ हाउसेज लिख रहे हैं, लेकिन भैया बोथ हाउसेज तो आपके पास ऑप्शन नंबर 1 में है और ऑप्शन नंबर डी में है, तो बताइए बाकी को आप इंक्लूड नहीं कर रहे हो, कौन सा करेक्ट है? डी डी आ रहा है, कुछ लोग ए कह रहे हैं। मैं भैया ए जिस ए जिसका भी आ रहा है उसको तो सांप ने डस लिया है। क्या किया है? सांप ने डस लिया है, क्योंकि ऑप्शन नंबर 4 होगा। भैया यहां पे both upper and lower house separately कर सकते हैं, यहां पे क्या लिख रहा है? टुगेदर। टुगेदर की जरूरत नहीं है, देख लीजिए कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल कहीं से भी आ सकता है। यस, एबी डिविलियर्स बिल्कुल करेक्ट है आप, Manisha very good, Siddhi very good. आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। Finance commission is appointed after every dash year. वित्त आयोग की नियुक्ति प्रत्येक डैश वर्षों के बाद की जाती है। 6 7 2 5, बताइए। यहां पर आ रहा है डिविलियर्स कह रहे हैं सर 5, सभी के 5 आ रहे हैं, कोई 6 बोल रहा है क्या? नहीं नहीं, सभी के 5 है। यहां पे करेक्ट आंसर कुछ लोग बोल भी दिए 6 आ गए कुछ लोगों के यहां पे, लेकिन करेक्ट आंसर जो होगा 5 होगा, 6 नहीं होगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर, Who appoints the acting chief justice of India? Bharat के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? Chief justice of India, chief justice of India with previous consent of the president, president of India, president in consultation with the chief justice of India.
यहां पे लोगों का आ गया सर डी ऑप्शन, मतलब president in consultation with the chief justice of India. कुछ लोग कह रहे हैं नहीं सर यहां पर बी होगा कि chief justice of India with previous consent. Confusion आ गया ऑप्शन नंबर टू में और ऑप्शन नंबर फोर में। ऐसे क्वेश्चन बहुत देंगे वो आपको जिससे आप कंफ्यूज हो जाओ। जैसे इससे पहले वाला भी क्वेश्चन जो था वो कंफ्यूजन था, यहां पे करेक्ट आंसर होगा प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, देखिए चीफ जस्टिस जब करना होगा तो जरूर डिस्कशन होगा, कंसेंट किया जाएगा, लेकिन जब एक्टिंग करना है तो फिर काहे की एक्टिंग करेंगे, हम किसी से डिस्कस नहीं करेंगे, डायरेक्ट दे देंगे कि भैया ये एक्टिंग चीफ जस्टिस होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, the constitution of India was enacted by the constituent assembly setup. Bharat का संविधान संविधान सभा द्वारा अधिनियमित किया गया था जिसकी स्थापना की गई थी under the cabinet mission plan 1946, under the Indian Independence Act 1947, by the Indian National Congress, through a resolution of provisional government. लोगों ने कहा है सर कैबिनेट कैबिनेट, सौरभ, निहू, रिम्पा, कविता, प्रसन्नजीत, विकल्प, पंकज, बहुत बढ़िया। यहां पे जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा option number one, under the cabinet mission plan 1946। तो गाइस यहां पर मैं एक बार फटाफट आप लोगों से जो आंसर ले रहे हैं उसको करेक्ट आप मार्क कर रहे हो तो आप नोट डाउन करो कि कहां पर गलती कर रहे हो कहां पर नहीं। अगर हो रही है गलती तो उसको क्या करना है, लर्न करना है, रिवाइज करना है, प्रैक्टिस करना है, और अगर आपको बन रहा है तो इसका मतलब है कि आप सही जा रहे हो। हाँ डिविलियर्स जी, ये क्लास 12 बजे तक चलेगी, जैसा हमने पहले भी डिसाइड किया था कि 10 से 12 हम संविधान मतलब Constitution के बारे में पढ़ेंगे। आगे चलते हैं। Which article is related to the imposing of president rule in the state? राज्यों में राष्ट्रपति शासन लगाने से संबंधित कौन सा अनुच्छेद है? आर्टिकल 356, 352, 354 और 360। फटाफट से देंगे रिप्लाई सभी लोग। छप्पन छप्पन आ रहा है, छप्पन छप्पन भाई, तीन सौ छप्पन छप्पन, बहुत बढ़िया। यहां पे करेक्ट होगा आर्टिकल 356। देखिए आर्टिकल 352 होता है, 356 होता है और 360 होता है। यहां पे 360 को बोलते हैं फाइनेंशियल, क्या बोलते हैं? फाइनेंशियल। कौन सा भैया? फाइनेंशियल इमरजेंसी, ठीक है। यहां पे 356 प्रेसिडेंट इमरजेंसी, प्रेसिडेंट रूल। 352 को क्या बोलते हैं?
यहां पर लोगों ने लिख दिया है, बहुत बढ़िया, नेशनल, ठीक है ठीक है, चलिए आ गया है, वेरी गुड। आगे बढ़ेंगे, लेकिन एक बार मैं आपसे गुजारिश करूंगा फटाफट से गाइस शेयर करें और लाइक करें सेशन को अगर आपको मजा आ रहा है, क्योंकि अभी तो पूरी पॉलिटी बाकी है। अभी हमने सिर्फ आधा युद्ध लड़ा है, कितना, 50%। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। The prime minister of India can not participate in voting on a no confidence motion against his her government if she. Bharat के प्रधानमंत्री अपनी सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव पर मतदान में भाग नहीं ले सकते हैं यदि वह is a member of Rajya Sabha, is in majority forbidden by the opposition parties of Lok Sabha और is a member of Lok Sabha. यहां पर कह रहे हैं लोग सी सी आ रहा है, प्रसन्न जी, सुदीप, मारी ने कहा है डी सर। यहां पर आ रहा है कविता बोल रहे हैं सर सी हंड्रेड परसेंट होगा। दिव्यांश, यहां पे पलक ने कहा है सर डी। यहां पर कंफ्यूजन हो गया, यहां पे करेक्ट आंसर होगा is a member of Rajya Sabha. भैया अगर राज्यसभा मेंबर होगा तो वो कैसे कॉन्फिडेंस मोशन पे करेगा, क्योंकि ये तो लोकसभा में चलती है नो कॉन्फिडेंस मोशन। अगर वो यहां का मेंबर होगा तभी तो वोट कर पाएगा, अगर राज्यसभा का है तो कैसे करेगा। वेरी गुड मनीषा, बहुत बढ़िया। सारे के सारे लोग गलत दे दिए, यहां पर सबको काटा है सांप ने, सबको काटा है। चलिए, अच्छा सौरभ ने ए दिया था, चलिए अगर ए दिया है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं दिया है तो नोट डाउन कर लेंगे। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। यहां पर है the constituent assembly adopted our national anthem on. संविधान सभा ने हमारे राष्ट्रगान को कब अपनाया? 20 जनवरी 1950, 24 जनवरी 1950, 21 मई उन्नीस सौ उनचास और 13 नवंबर उन्नीस सौ उनचास। यहां पर लोग कह रहे हैं बी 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 मतलब 24 जनवरी 1950। तो भैया आज है 26 जनवरी और बड़ा इजी सा सवाल है, देखते हैं कितने लोग बता पाते हैं कि वोटर्स डे कब आता है। यहां पे सभी क्या आ रहे हैं, ठीक है 22 जुलाई 1950, ठीक है। यहां पे खुशी ने सबसे पहले आंसर दिया है सर 25 25 जैन 25 जैन। तो भैया वोटर्स डे जो आता है वो आता है 25 जनवरी, ये भी याद रखना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है article dash states about separation of judiciary from the executive. अनुच्छेद डैश में न्यायपालिका को कार्यपालिका से अलग करने के बारे में बताया गया है। 46, 48, 50, 51। हमने इसको ट्रिक से किया था, मुझे लग रहा है कि सारे योद्धाओं को वो ट्रिक पता होगी क्योंकि ये सेपरेशन कर रहा है। तो हमने कैसे याद किया था कि भैया एग्जीक्यूशन को 50% दे दो और आधा किसको दे दो, जुडिशरी को, मतलब 50-50%। मतलब ये कौन से आर्टिकल से रिलेटेड है, 50 से है। ये याद किया था हमने। वेरी गुड सौरभ वॉरियर, बहुत बढ़िया। चलिए प्रसन्नजीत ने तो ट्रिक बता दी। ऐसे याद किया था कि भैया अगर पावर सेपरेशन करना है तो 50-50% दे दो, तो 50 की बात हो रही है मतलब 50 आ जाएगा। यहां पे करेक्ट आंसर होगा 50। ठीक है, आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ, लेकिन एक बार सभी लोग शेयर करेंगे और लाइक करेंगे। हाँ 50 सही है, धर्मवीर, कविता, दीप। आगे बढ़ते हैं। Whom the Indian Constituent Assembly represent, भारतीय संविधान सभा ने किसका प्रतिनिधित्व किया? Fully representative of the Hindus, fully representative of the state in India, fully representative of the provisions in India, fully representative of states and provinces in India. यहां पे लोग कह रहे हैं सर, एबी डिविलियर्स ने कहा सर डी, ओके। बाकी लोग क्या कह रहे हैं, दिनेश ने कहा है डी, प्रसन्नजीत, रिम्पा, स्वाति, वॉरियर, राखी, बहुत बढ़िया। यहां पे करेक्ट आंसर होगा fully representative of states and provinces. ठीक है, मतलब राज्य और किसको किया था उन्होंने, पूर्ण प्रतिनिधित्व किसको किया था, राज्य और प्रांतों को। बहुत बढ़िया, वेरी गुड। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। Which of the following is described as the soul of the constitution? निम्नलिखित में से किसे संविधान की आत्मा के रूप में वर्णित किया गया है? Fundamental right, directive principle, fundamental duties और प्रियम्बल ऑफ द। अरे भैया आर्टिकल 32 कहां दिया है? यहां पे पूछ रहे हैं सोल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन. यहां पे डी डी आ रहा है, मतलब प्रियम्बल, प्रियम्बल। कुछ लोग कह रहे हैं, डिविलियर्स कह रहे हैं सर फंडामेंटल राइट होगा, लेकिन मैं कहना चाहूंगा यहां पे करेक्ट आंसर प्रियम्बल है। उसको कहा जाता है कि भैया संविधान की आत्मा, तो मत भूलिए इसको, प्रियम्बल करेक्ट होगा। हाँ, हार्ट एंड सोल आर्टिकल 32, ठीक है, सोल ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन। देखिए heart and soul of the article 32 जो है उसको अंबेडकर जी ने कहा था कि भैया ये हमारे दिल और हृदय और हाँ हाँ हार्ट होगा 32, लेकिन यहाँ पे सोल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन पूछा है तो वो होगा प्रियम्बल। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है who was the first speaker of the Lok Sabha? Lok Sabha के पहले अध्यक्ष कौन थे? नीलम संजीव रेड्डी, गणेश वासुदेव मावलंकर, के एस हेगड़े, हुकुम सिंह। यहां पे बी भी आ रहा है, ठीक है, मावलंकर, मावलंकर आ रहे हैं। कुछ लोग और भी कुछ दे रहे हैं क्या? नहीं भैया, यहां पे तो सभी लोग ने पोस्टमार्टम कर दिया इस क्वेश्चन का कि हम तो सर सही बताएंगे, कोई भी गलत नहीं बोलेगा, और सभी लोगों ने सही दिया है। जीवी मावलंकर, गणेश वासुदेव मावलंकर, बहुत बढ़िया। बिजॉय, नेहू, असीम, साथी, आकांक्षा। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है which among the following is an extra constitutional body. निम्नलिखित में से कौन एक अतिरिक्त संवैधानिक निकाय है? Language commission, election commission, finance commission और प्लानिंग कमीशन। ठीक है, ठीक है, ठीक है। यहां पे प्लानिंग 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 आ रहा है। यहां पे डिविलियर्स ने भी कहा सर प्लानिंग कमीशन, बहुत बढ़िया, यहां पे प्लानिंग कमीशन होगा। ठीक है, प्लानिंग कमीशन को किससे रिप्लेस किया गया? नीति आयोग से रिप्लेस किया गया। कौन से ईयर में आप बताएंगे? इसके चेयरमैन कौन है? पीएम जी हैं जो कि नरेंद्र मोदी जी हैं। इसके वाइस चेयरमैन कौन है? राजीव कुमार हैं। कौन है? राजीव कुमार। और सीईओ कौन है? अमिताभ कंत हैं, ये भी याद रखेंगे। सभी के आ गए हैं, बहुत बढ़िया आंसर आ गया है, सबके आ रहे हैं, वेरी गुड। आगे बढ़ेंगे, लेकिन एक बार गाइस देखिए 195 पर है यहां पर हम लाइक पर, इसको अपन फटाफट से 220 कर देते हैं। हाँ मयूर बिल्कुल सही है, रिम्पा, जेबा बहुत बढ़िया, कविता, बिजॉय बाबू बिल्कुल सही है आप। आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर यह रहा, Who is was the longest serving president of the Congress party? Congress party के सबसे लंबे समय तक सेवा करने वाले अध्यक्ष कौन थे? महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, सोनिया गांधी और राहुल गांधी। यहां पे रिम्पा कह रहे हैं टू ऑप्शन, जेएलएन, कुछ लोग कह रहे हैं सर सोनिया गांधी, नेहरू जी, नेहरू जी, नेहरू जी, ओके सभी के यहां पर बिल्कुल भैया सोनिया गांधी, भैया सोनिया गांधी जी करेक्ट हैं, बहुत से लोगों ने एक सही दिया है। हाँ डिविलियर जी सोनिया गांधी करेक्ट हैं, आप बिल्कुल सही हैं। बिजॉय ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है the president of India can dissolve the Lok Sabha before completion of term. Bharat का राष्ट्रपति डैश शब्द पूरा होने से पहले लोकसभा को भंग कर सकता है। On the advice of chief justice, on the advice of vice president, on the advice of speaker of the Lok Sabha, on the advice of prime minister. यहां पे साई ने कहा है sir four option on the advice. Adarsh कह रहे हैं सर स्पीकर के एडवाइस पे। डी आ रहा है प्रसन्नजीत का। अब एबी डिविलियर्स कह रहे हैं सर फोर। बिल्कुल भैया, यहां पे अगर प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि भैया हमें भंग करना है लोकसभा तो भंग कर देंगे। बताइए राज्यसभा को भंग कैसे करेंगे? राज्यसभा से भंग करने के लिए किससे डिस्कस करेंगे? बताइए फटाफट से राज्यसभा को।
वेरी गुड डिविलियर्स, कर ही नहीं सकते। जब कर ही नहीं सकते तो डिस्कस किससे करोगे? किसी से नहीं, क्योंकि ये परमानेंट हाउस है। लोग आंसर भी दे रहे हैं प्रेसिडेंट, नहीं बाबा, क्योंकि ये परमानेंट हाउस है जिसको कहते हैं अपर हाउस, इसको कभी भी टर्मिनेट नहीं किया जा सकता, कभी भी डिसॉल्व नहीं किया जा सकता। वेरी गुड, आगे बढ़ेंगे। अगला question, the report of the Indian constitutional reforms commonly known as the Montagu Chelmsford report was published in. भारतीय संवैधानिक सुधारों पर रिपोर्ट जिसे आमतौर पर मॉन्टेग चेम्सफोर्ड रिपोर्ट के रूप में जाना जाता है, कब प्रकाशित की गई थी? 1905, 1910, 1920, 1918। यहां पे डिविलियर्स ने कहा सर 1919, 1919 आ रहे हैं, कुछ लोग 1918 भी कह रहे हैं और कुछ लोग 1920 भी कह रहे हैं। यहां पर देखिए, यहां पर क्या बोल रहा है, यहां पे चेम्सफोर्ड रिपोर्ट की बात कर रहा है, ठीक है। हाँ चलिए, हाँ 1919, 1918, वेरी गुड। यहां पे 1918 और 1919 बिल्कुल सही है, तभी हम कहते हैं 1919 मॉन्टेग चेम्सफोर्ड, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। आर्टिकल 164 of the constitution of Indian deals with the which of the following. Bharat के संविधान का अनुच्छेद 164 निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? Council of minister to aid and advise governor, the council of minister is collectively responsible to the legislative assembly, the chief minister acts link between the governor and the council minister, the oath is given to the vice president and the president of India. यहां पे लोग कह रहे हैं sir planning commission, planning commission कहां दिया है भैया ऑप्शन में? यहां पे आ गए CM CM CM, council of minister कह रहे हैं। यहां पे करेक्ट आंसर होगा the council of minister is collectively responsible to the legislative assembly. बहुत बढ़िया, चलिए आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ, लेकिन एक बार फटाफट से सभी लोग लाइक करेंगे और शेयर करेंगे और मैं बढ़ूंगा अगले प्रश्न की तरफ। बाकी सब हाँ ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। Who is credited with the being the music composer of the national anthem and also the Indian National Army marching song कदम कदम बढ़ाए जा, खुशी के गीत गाए जा, ये जिंदगी है कौम की, तू कौम पर लुटाए जा। राष्ट्रीय गान के संगीतकार और भारतीय राष्ट्रीय सेना के मार्चिंग गीत कदम कदम बढ़ाए जा के संगीतकार कौन है? झूलेलाल, मनसुख वाला, रामभुज, अबीद और राम सिंह ठाकुर ठाकुरी। बताइए। यहां पे बोल रहे हैं अबीद अली, बहुत से लोग बोल रहे हैं, कई लोग बोल रहे हैं सर राम सिंह ठाकुरी होगा। अफसाना कंफ्यूज है कि सर ऑप्शन नंबर डी होगा क्या, लेकिन देखना है किसमें कितना है दम, जम के रखना कदम, ठीक है। तो यहां पे बहुत से लोगों को सांप काटने वाला है जो ऑप्शन नंबर थ्री के साथ जा रहे हैं, क्योंकि राम सिंह ठाकुरी बिल्कुल सही है। वेरी गुड अफसाना, बहुत बढ़िया।
चलिए आगे बढ़ते हैं। हाँ बिजॉय आप बिल्कुल करेक्ट हैं, आकांक्षा वेरी गुड। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, What is not taken from the Government of India Act 1935 in the Constitution of India? Bharat के संविधान में भारत सरकार अधिनियम 1935 से क्या नहीं लिया गया? Federal scheme, judiciary, public service commission और फंडामेंटल राइट। ठीक है, यहां पे यहां डी डी आ रहा है, Deepti, Swati, Muskan, Sai, Anupriya, very good. Fundamental right very good, क्योंकि फंडामेंटल राइट अभी हमने देखा था कहां से लिया गया था, यूएसए से लिया गया था। बाकी अब देखिए जीओआई 1935 से ये सारी चीज ली गई, क्या? Federal scheme, judiciary, public service और इमरजेंसी, ये भी याद रख लेना। ठीक है, ये सारी कहां ली गई? जीओआई 1935। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Inter state council is formed by the, अंतरराज्यीय परिषद का गठन द्वारा किया गया था, prime minister, parliament, chief justice और प्रेसिडेंट। यहां पर आ रहा है लोग बी बोल रहे हैं, सुचिता बोल रहे हैं बी, मतलब पार्लियामेंट के साथ जा रहे हैं, कुछ प्रेसिडेंट के साथ, कुछ प्राइम मिनिस्टर के साथ भी जा रहे हैं। इंटर स्टेट काउंसिल है गाइस, तो प्लीज कंफ्यूज मत होना। अभी सही आ रहा है बिल्कुल। आ, सौरभ कंफ्यूजन में थोड़ा सा लग रहे हैं, रिंकू बी बोल रहे हैं, मतलब पार्लियामेंट के साथ जा रहे हैं, कुछ लोग पीएम। तो यहां पे देखिए करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा प्रेसिडेंट। ठीक है, क्या होगा? प्रेसिडेंट। हाँ बिजॉय आप सही हैं, बाकी तो बिल्कुल D option, Rimpa very good, Kavita very good. चलिए यहां पे करेक्ट आंसर डी है। आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। Which among the following following has the power to regulate the right of citizenship India? इनमें से किसके पास भारत में नागरिकता के अधिकार को विनियमित करने की शक्ति है? Union cabinet, parliament, supreme court, law commission. Prasanjit ने सबसे पहले आंसर दे दिया है B sir. Govind, Saurabh, Deep, Adarsh, AB de Villiers बहुत बढ़िया, अफसाना बहुत बढ़िया, रिम्पा वेरी गुड। यहां पे करेक्ट आंसर होगा पार्लियामेंट। ठीक है, पार्लियामेंट। अब आपको बताना है कि लोकसभा, देखिए पार्लियामेंट में तीन चीज आती है, एक तो लोकसभा आएगा आपका, दूसरा राज्यसभा आएगा, ठीक है, तीसरा प्रेसिडेंट आते हैं। तो हमें प्रेसिडेंट का तो पता है कि आर्टिकल बावन में है, ठीक है। अब आपको लोकसभा राज्यसभा बताना है किस आर्टिकल में है।
प्रसन्नजीत ने आंसर भी दे दिया, वेरी गुड। यहां पर राज्यसभा जो होगा वो होगा 80 और लोकसभा क्या होगा 81, ठीक है, ये याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। How many members are nominated by the president to Rajya Sabha? राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा में कितने सदस्य मनोनीत किए जाते हैं? 15, 10, 12, 14। एबी डिविलियर्स ने कहा है 12, 12, 12 आ रहा है। दिनेश, सेरत, नेहू, अफसाना, उमंग गोपाल, नेहू, मोहम्मद, दिनेश, बहुत बढ़िया। यहां पे करेक्ट आंसर होगा 12। और ये 12 किससे रिलेटेड होंगे? कोई होगा डांस से, मतलब एक्टिंग से, ठीक है, कोई होगा स्पोर्ट्स से, ठीक है। तो ये वाली चीजें आपको याद रखनी है जिन्होंने कुछ अलग करके दिखाया है। हाँ, अभी लोकसभा में जो मनोनीत होते थे, लोकसभा में कितने होते थे? 2 होते थे, अब वो नहीं होंगे जो कि एंग्लो इंडियन हुआ करते थे, तो ये भी याद रखिएगा, ठीक है। ये न्यूज में था तो क्वेश्चन पूछ सकता है आपसे। हाँ चलिए आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। वेरी गुड विहान। अगला question, what refers to the independent people in democratic form of government? सरकार के लोकतांत्रिक रूप में स्वतंत्रता लोगों को क्या संदर्भित करता है? आइडियल, पॉलिटी, ट्रैफिकिंग और सॉवरेन। यहां पे डिविलियर्स ने कहा है सर सॉवरेन, रिम्पा कह रहे हैं ओके डी, शारिक, केवीएस, थिरु, बहुत बढ़िया, Afsana very good, Sumit, Khushi very good, बहुत बढ़िया। यहां पे करेक्ट आंसर होगा भैया सॉवरेन। भैया डेमोक्रेटिक की बात की गई है तो आइडियल तो हो नहीं सकता, पॉलिटी तो हो नहीं सकती, ट्रैफिकिंग तो बिल्कुल नहीं भैया, ट्रैफिकिंग तो बिल्कुल नहीं। सॉवरेन मतलब हम अपना डिसीजन ले सकते हैं, हमारे डिसीजन में कोई भी अड़ंगा नहीं करेगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Who has written India's national song Vande Mataram? Bharat का राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम किसने लिखा है? प्रेमचंद, शरद चंद्र, बंकिम चंद्र चटर्जी और रविन्द्रनाथ टैगोर। भाई ठीक है, ठीक है, सभी के सही आ रहे हैं। यहां पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर 3 बंकिम चंद्र चटर्जी, जिन्होंने आनंद मठ, ये भी याद रखना कहां से लिया गया था, आनंद मठ हमने अभी देखा था। आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, the list of state and union territories is mentioned in the dash schedule of the constitution of India. राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों की सूची भारत के संविधान की डैश अनुसूची में उल्लेखित है। सेकंड, फोर्थ, थर्ड और फर्स्ट। फटाफट बता दीजिए गाइस।
यहां पे बोल रहे हैं ठीक है डी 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 आ रहा है, मतलब फर्स्ट ऑप्शन आ रहा है। प्रसन्नजीत ठीक है, कुछ लोग सी भी कह रहे हैं, सी कैसे, मतलब थर्ड नहीं होगा, यहां पे करेक्ट आंसर होगा फर्स्ट। अभी हमने देखा था ये यूनियन टेरिटरी से है। सेकंड क्या था यहां पर बताइए, इमोल्यूमेंट मतलब सैलरी, थर्ड अफर्मेशन मतलब ओथ, फोर्थ बताइए राज्यसभा सीट, ठीक है, भूलेंगे नहीं। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। Seventy third amendment of the constitution of India is related to which of the following? Bharat के संविधान का तिहत्तरवां संशोधन निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? टाउनशिप, पंचायत, म्युनिसिपैलिटी और डिस्ट्रिक्ट बोर्ड। यहां पर बी बी आ गया है सभी का, नेहू, सौरभ, एबी डिविलियर्स, गोविंद, रिम्पा, सुमित, अफसाना, प्रसन्नजीत, बहुत बढ़िया। यहां पे करेक्ट आंसर होगा पंचायत। पंचायत आया तिहत्तरवें अमेंडमेंट एक्ट से, कब आया? उन्नीस सौ, बताइए डेट बताएंगे। हाँ उन्नीस सौ बानवे, बहुत बढ़िया सभी लोगों ने बताया है उन्नीस सौ बानवे, वेरी गुड। उन्नीस सौ बानवे। और म्युनिसिपैलिटी जो थी वो कौन से अमेंडमेंट एक्ट से आई थी? सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट से। पंचायत सबसे पहले कहां पर आया? राजस्थान में आया, यह भी याद रखेंगे। कौन से जिले में आया? तो नागौर जिले में आया, यह भी याद रखना है आपको। पंचायत कितने लेवल पे टूटी हुई है? तो थ्री टीयर है, यह भी याद रखेंगे। सबसे ऊपर होता है जिला परिषद, फिर होता है बताइए पंचायत समिति, फिर होता है ग्राम पंचायत। फटाफट से इसको नोट डाउन कर लीजिए, आगे बढ़ते हैं। वेरी गुड, आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। The seventh schedule of the Indian Constitution is related to, भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची से डैश संबंधित है। Act act and regulation, division of power, union of state, provision of schedule area. यहां पे प्रसन्नजीत ने कहा है सर सी ऑप्शन, ठीक है। गुड़िया गुड मॉर्निंग, फटाफट से लग जाइए, वॉर चल रही है यहां पर। यहां पर आ गया सर डी मतलब प्रोविजन ऑफ शेड्यूल एरिया, तो भैया यहां पर करेक्ट आंसर होगा डिवीजन ऑफ पावर। क्यों? अभी हमने पढ़ा था कि इसमें क्या मेंशन है, कॉन्करेंट लिस्ट है, स्टेट लिस्ट है और यूनियन लिस्ट है, जो कि बताता है कि किसके पास कौन सी पावर है, तो क्यों भूलना है। वेरी गुड। अभी हमने देखा था कि उसमें रेशियो क्या था, 161 और 52, ये भी नहीं भूलेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, Vande Mataram was first sung at the session of the Indian National Congress in. Vande Mataram पहली बार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन में कब गाया गया था? अठारह सौ छियानवे, बानवे, छियासी और सैतालीस। यहां पे लोगों ने कहा है सर छियासी, छियासी, छियासी आ गया है, तो भैया रिम्पा हो चाहे सौरभ हो चाहे यहां पर एबी डिविलियर्स, तो यहां पर करेक्ट आंसर होगा 1896। अब देखिए इंडियन नेशनल कांग्रेस की बात की गई है, तो भैया कब फॉर्म हुआ? अठारह सौ पचासी में हुआ। किसने किया? ए ओ हुमे ने किया। पहले प्रिसाइड किसने किया? डब्ल्यू सी बनर्जी ने किया। पहले यंग फॉरेनर कौन बने? यूले बने। लेकिन सबसे यंग कौन थे? अब्दुल जी, ठीक है, कौन? अब्दुल कलाम, ये भी याद रखेंगे, ठीक है। फिर उसके बाद आपको क्या, बहुत बढ़िया, Yule is the correct answer. और पहली महिला जो बनी थी वो कौन थी? एनी बेसेंट। कौन थी? एनी बेसेंट, जिन्होंने प्रिसाइड किया। और पहली भारतीय महिला कौन थी? फटाफट से लिख दीजिए, मैं यहां पे नहीं लिखूंगा। पहली भारतीय महिला आप बताएंगे अभी। हाँ सरोजनी, चलिए आ गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। For for who whom Tilak acknowledge as his political guru, किसको तिलक ने अपने राजनीतिक गुरु के रूप में स्वीकार किया? स्वामी विवेकानंद, विष्णु चिपलांकर, छत्रपति शिवाजी और शिशिर कुमार। यहां पर सभी का सही है, कविता रिम्पा ठीक है। यहां पर एबी डिविलियर्स कह रहे हैं सर शिवाजी होगा क्या? कंफ्यूजन ही कंफ्यूजन है। ए ऑप्शन आ रहा है सबका, स्वामी विवेकानंद, स्वामी विवेकानंद ठीक है। कविता आप सही हैं, सौरभ आप सही हैं, गोविंद बी ऑप्शन करेक्ट नहीं है। यहां पे करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा स्वामी विवेकानंद, ठीक है, ये आपको याद रखना है। स्वामी विवेकानंद के गुरु कौन थे? रामकृष्ण परमहंस। कौन थे? रामकृष्ण परमहंस। इन्होंने उन्हीं के याद में क्या निकाला भैया? रामकृष्ण मिशन। क्या निकाला? रामकृष्ण मिशन। ये भी याद रखेंगे। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, लेकिन आपसे एक गुजारिश, फटाफट से सभी लोग लाइक कर दीजिए अगर आपको सच में क्वेश्चन करने में मजा आ रहा है, और फटाफट से शेयर कर देंगे। चलिए हाँ ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। Which set of article deals with the citizenship in India? Bharat में नागरिकता से संबंधित अनुच्छेद कौन सा है? पांच से ग्यारह, एक से चार, बारह से पैंतीस और छत्तीस से इक्यावन। लोगों के आगे पांच से ग्यारह, पांच से ग्यारह गो, ठीक है। श्रेयस, अफसाना, श्रीवाणी, दिव्या, बहुत बढ़िया। शिखा, सोनी, बहुत बढ़िया। यहां पे करेक्ट आंसर जो होगा वो आर्टिकल पांच से ग्यारह होगा। एक से चार में क्या है? यूनियन टेरिटरी, ठीक है, ये भी याद रखेंगे। बारह से पैंतीस में किसकी बात की गई है? फंडामेंटल राइट की। फिर आर्टिकल 36 से 51 डीपीएसपी की बात की गई है। यहां पे सिटीजनशिप की बात की गई है। कौन सी सिटीजनशिप है इंडिया में? सिंगल सिटीजनशिप। कौन सी है? Single citizenship. अब फटाफट बताएंगे कि ये सिटीजनशिप ली कहां से गई है, कौन से कंट्री से, फटाफट बताइए। ब्रिटेन, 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 बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। Who demanded the complete independence for India to celebrate on 26 January as Independence Day? 26 जनवरी को स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाने के लिए भारत के लिए पूर्ण स्वतंत्रता की मांग किसने की? गोपाल कृष्ण गोखले, सुरेंद्रनाथ बनर्जी, महात्मा गांधी और जवाहरलाल नेहरू।
यहां पे लोगों ने कह दिया है, ए बी डिविलियर्स कह रहे हैं नेहरू जी, नेहरू जी आ गए, श्रुति, सौरभ, प्रसन्नजीत, गोविंद, रिम्पा, मनीषा, जितेंद्र, बहुत बढ़िया, राज। यहां पर करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा जवाहरलाल नेहरू। जैसा कि अभी आपने देखा कि इन्होंने पूर्ण स्वराज की मांग कर दी थी, मतलब इंडिपेंडेंस डे हमें 26 जनवरी को मनाना था, ठीक है। अभी अपन ये भी देखेंगे कि 26 जनवरी को ही क्यों डेट सिलेक्ट की गई, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। The flag code of India is effective from, Bharat की ध्वज संहिता कब से प्रभावी हुई? 26 जनवरी 2001, 15 अगस्त 2002, 26 जनवरी 2002 और 26 जनवरी 2003। सभी लोग कह रहे हैं सर 26 जनवरी 2001 कह रहे हैं कुछ लोग, कुछ लोग डी के साथ कह रहे हैं 2003। सौरभ ने कहा है सर 2002, मनीषा ने स्किप किया है 2002, सौरभ, रिम्पा, दिव्यांश, बहुत बढ़िया। यहां पे करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा 26 जनवरी 2002। बहुत बढ़िया, कई लोगों ने इसको गलत दिए हैं जवाब को, तो भैया ये कतई जहर सवाल हो गया, नोट करके लिखेंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, which schedule of Indian constitution deals with the languages? भारतीय संविधान की कौन सी अनुसूची भाषाओं में से संबंधित है? नाइन्थ, सेकंड, फर्स्ट और एट्थ। <laughs> ठीक है, जहर वाला क्वेश्चन था। अफसाना ने कहा सर एट, एट आएगा यहां पर, तो भैया यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएगा एट। वेरी गुड अफसाना। बाकी लोग रिम्पा, अनिल बहुत बढ़िया, नेहू, सौरभ, राखी बहुत बढ़िया। यहां पे करेक्ट आंसर हो एट। हमने देखा कितनी ऑफिशियल लैंग्वेज 22 थी, पहले 14 थी, ठीक है, ये भी याद रखेंगे। सिंधी लैंग्वेज कब ऐड हुई, कौन से अमेंडमेंट से, ये आपका होमवर्क सेकंड है, सेकंड होमवर्क सिंधी लैंग्वेज, ठीक है। और 90 सेकंड से हमें पता ही है कि कौन सी लैंग्वेज हुई थी, बोडो, डोंगरी, मैथिली, सेंथली, ये भी याद रखना है, ठीक है, ये भी याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, What does the Ashoka's wheel in the Indian national flag represent? Bharat के राष्ट्रीय ध्वज में अशोक चक्र क्या दर्शाता है? Wheel of peace, wheel of prosperity, wheel of law of dharma, wheel of authority. बताइए फटाफट से। यहां पे लोग कह रहे हैं सर बी बी बी, कुछ लोग कह रहे हैं सर सी मतलब धर्मा कह रहे हैं, ठीक है भैया। यहां पे करेक्ट आंसर हो जाएगा धर्मा, क्योंकि हमें पता है पीस तो व्हाइट कलर बोलता है, प्रॉस्पेरिटी ग्रीन कलर बोलता है, और करेज यहां पे सैफरॉन कलर की बात करता है, लेकिन जो व्हील है वो बात करता है लॉ ऑफ धर्मा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन, लेकिन एक बार बढ़ने से पहले मैं पूछना चाहूंगा व्हील में कितने स्पोक होते हैं, कितने स्पोक होते हैं? कई बार क्वेश्चन पूछ लेता है।
बताइए फटाफट से कितने स्पोक होते हैं? 24 24 24 आगे आसिम, एलन, रिंकू, अफसाना, प्रसन्नजीत, दिव्यांश, बहुत बढ़िया भैया, सारे लोगों ने तो भैया तीर मार दिया। चलिए आगे बढ़ेंगे। When was the Lahore session of the Indian National Congress held where everyone present in the meeting pledged to mark 26 January as Independence Day? बताइए 14 जनवरी 1937, 26 मार्च 1935, 31 दिसंबर 1929। यहां पर लोगों के पहले ही आ गए, मतलब ऑप्शन की जरूरत नहीं है सर, इस क्वेश्चन को तो हमने मार दिया, अब आप पढ़ोगे तो मतलब पोस्टमार्टम करना हो जाएगा इसका। ठीक है भैया, यहां पे करेक्ट आंसर जो होगा 31 दिसंबर 1929 होगा। आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। Which of the following is not a national party? निम्नलिखित में से कौन एक राष्ट्रीय दल नहीं है? Bahujan Samaj party, Sikkim democratic front, Bharatiya Janata party और इंडियन नेशनल कांग्रेस। यहां पे सौरभ ने कहा सर बी, मतलब सिक्किम डेमोक्रेटिक फ्रंट जो है वो नहीं है। एबी डिविलियर्स भी सर सिक्किम, राखी, दिलीप, सौरभ, उमा गोपाल, अफसाना, केवीएस, प्रसन्नजीत, जितेंद्र, बिल्कुल यहां पर जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा सिक्किम डेमोक्रेटिक, जो कि एक नेशनल पार्टी नहीं है। बाकी ये सारी आपको पता है, बहुजन समाज पार्टी जो कि यूपी में है, भारतीय जनता पार्टी जो अभी सेंट्रल पे है, और इंडियन नेशनल कांग्रेस जो है अपनी, वो आपको पता है। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। ट्वेंटी फोर्थ अमेंडमेंट डील्स विथ, चौबीसवां संशोधन डैश से संबंधित है। The procedure of election of the president, scheduled caste and tribe, fundamental right, directive principle of state policy. हाँ प्रशांत, जय हिंद, फटाफट से आ जाइए, जुड़ जाइए, यहां पर चल रही है वॉर। रिम्पा ने कहा है सर इलेक्शन से बोल रहे हैं कुछ लोग, कुछ लोग बोल रहे हैं sir scheduled caste and tribe से है। सौरभ ने कहा है नहीं सर, सब लोग गलत बता रहे हैं, मैं सही बता रहा हूं, फंडामेंटल राइट होगा। ठीक है सौरभ, देखते हैं यहाँ पे मोहम्मद फैजान ने भी सौरभ का साथ दिया है, अफसाना कंफ्यूज है। चलिए यहाँ पे करेक्ट जो होगा वो होगा fundamental right. Very good Saurabh, बहुत बढ़िया। हाँ Prasannajeet, C is the correct answer, confuse मत होइए यहां पर। आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। Which of the following has the power to increase the number of जजेस in the Supreme Court? निम्नलिखित में से किसे सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या बढ़ाने की शक्ति प्राप्त है? The president of India, parliament, chief justice of India और the law of law commission. यहां पे लोग कह रहे हैं सर पार्लियामेंट, मतलब option number B. Prasannajeet, Kapil, AB de Villiers, Saurabh, Nehu, Mona, Govind, भैया इतनी फास्ट आंसर आएगा तो मैं नाम कैसे पढ़ पाऊंगा?
वेरी गुड, यहां पे करेक्ट आंसर है जो वो है पार्लियामेंट। पार्लियामेंट में हमें पता है लोकसभा, राज्यसभा और प्रेसिडेंट, सारे आर्टिकल्स हमने देख लिए हैं। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। What can be the maximum interval between the two session of each houses of parliament? संसद के प्रत्येक सदन के दो सत्रों के बीच अधिकतम अंतराल कितना होना चाहिए? तीन महीना, छह महीना, नाइन मंथ और वन ईयर। ऑप्शन नंबर बी के साथ जा रहे हैं लोग, लेकिन भैया ध्यान से देखिए यहां पे सांप डसने वाला है बहुत से लोगों को। अजय ने बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया है। ओ भाई छह महीने कैसे होगा, यहां पे पूछ क्या रहा है, देखिए मैक्सिमम इंटरवल। हाँ पवन आप बिल्कुल सही है, यहां पे ओनली शॉर्ट, वेरी गुड। यहां पे भैया वेरी गुड, यहां पे जितेंद्र वेरी गुड, यहां पे करेक्ट आंसर होगा भैया सिक्स मंथ, ठीक है, कितना होगा six month. Bijoy very good, और वन ईयर नहीं होगा, रिम्पा वन ईयर नहीं होगा, सिक्स मंथ होगा। अब देखिए कितने सेशन होते हैं अपने, तीन सेशन होते हैं, कौन से? बीएमडब्ल्यू, कार की बात नहीं कर रहे हैं यहां पर, हम सेशन की बात कर रहे हैं। किसकी? बजट की। किसकी बात कर रहे हैं? बजट की, मॉनसून की, ठीक है, और एक कौन सा अपना विंटर की, ठीक है। तो ये हो गया अपने सेशंस, तो भूलिएगा नहीं। अच्छा प्रसन्नजीत ने छह बोला था, ठीक है, फिर अगर छह बोला है तो वेरी गुड, सही है। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। In the parliament of India the purpose of an adjournment motion is, Bharat की संसद में स्थगन प्रस्ताव का उद्देश्य है to allow a discussion on a definite matter of urgent public importance, to let opposition member collect information from the minister, to allow reduction in the specific amount demand for grant. ठीक है, यहां पर सबसे पहले आ रहा है अकबर अली का, वो कह रहे हैं सर ऑप्शन नंबर वन होगा। सौरभ ने भी कहा है ए ऑप्शन, ओके ठीक है, ए ए आ रहा है, ऋतिक, आकांक्षा, राखी, नेहू, रिंकू, सौरभ। चलिए यहां पर सभी के ए आ रहे हैं, तो भैया ए को ही करेक्ट किया जाएगा, to allow a discussion on a definite matter of urgent public importance, जिसको हम एडजर्नमेंट मोशन में डिस्कस कर सकते हैं, ये याद रखिएगा। हमने पढ़ा था कि जब जो संसद का सेशन स्टार्ट होता है वो कौन से आर से होता है, बताइए कौन से आर से स्टार्ट होता है? हमने पढ़ा था ना कि क्वेश्चन आर से होता है। कौन से आर से होता है? क्वेश्चन आर से। फिर क्या होता है? जीरो आर. क्या होता है? जीरो आर. फिर क्या होता है? डिस्कशन आर, जिसको बोलते हैं हाफ एन आवर। क्या बोलते हैं? हाफ एन आवर, ये भी याद रखेंगे।
वेरी गुड, आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, objective resolution was moved in the first session of the Constitutional Assembly by Pandit Jawaharlal Nehru on. Pandit Jawaharlal Nehru ने के द्वारा डैश पर संविधान सभा के पहले सत्र के उद्देश्य प्रस्ताव का स्थानांतरित किया गया था। 13 दिसंबर 1946, 22 जनवरी, 26 जनवरी और 9 दिसंबर। वेरी गुड, सभी के आ गए सर। तेरह तेरह, रिम्पा, नेहा, प्रकाश, मनीषा, एबी डिविलियर्स, बहुत बढ़िया, अफसाना। यहां पे करेक्ट आंसर होगा नाइन्थ दिसंबर नहीं होगा, थर्टींथ होगा, ठीक है। क्यों? पहला जो था वो नाइन्थ दिसंबर को था जिसको सच्चिदानंद सिन्हा ने किया, दूसरा था इलेवन दिसंबर जहां पे राजेंद्र प्रसाद थे, थर्टीन दिसंबर आपको याद रखना है जहां पे जवाहरलाल नेहरू ने ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन की बात की थी। वेरी गुड, तेरह दिसंबर करेक्ट है, बहुत बढ़िया। आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, members of the Union Public Service Commission is, संघ लोक सेवा आयोग के सदस्य डैश होते हैं। Appointment by the president, elected by logo, elected by parliament, are appointed by the home minister. यहां पे लोगों के आ रहा है, एबी डिविलियर्स ने कहा सर ए विकल्प करें, ए, प्रसन्नजीत, सौरभ, दिलीप, सभी लोग ए के साथ जा रहे हैं। आगे, हाँ बिल्कुल सही, यहां पे करेक्ट आंसर होगा अपॉइंटेड बाय द प्रेसिडेंट, ठीक है, बिल्कुल। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, which of the following is not a fundamental right provided in the Indian Constitution? निम्नलिखित में से कौन भारतीय संविधान में प्रदत्त मौलिक अधिकार नहीं है? Right to property, right to education, right to freedom और राइट टू इक्वालिटी। दिलीप ने कहा है सर प्रॉपर्टी, आप बोल रहे हैं सारे लोग प्रॉपर्टी प्रॉपर्टी की, सर अब प्रॉपर्टी राइट नहीं रह गई है क्योंकि अब आज तो गवर्नमेंट ले लेती है और फिर मुआवजा देती है। तो करेक्ट आंसर होगा यहाँ पे राइट टू प्रॉपर्टी। इसको किसका अलग किया गया? फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट से अलग किया गया 1978। तो ये ईयर याद रखेंगे। इसको अब लीगल राइट कहा जाता है, पहले ये फंडामेंटल राइट था, इसको उठा के रख दिया गया है आर्टिकल 308 में, तो भूलना नहीं है। चलिए प्रसन्न जी ठीक है, बहुत बढ़िया, 300 ए, 300 ए। यहां पर भैया राइट टू इक्वालिटी तो फ्रीडम है, यहां पे चौथा आंसर कैसे होगा? यहां पे पूछा है नॉट, ठीक है, तो फोर्थ ऑप्शन तो बिल्कुल मत दीजिए, राइट टू इक्वालिटी तो दिया है फ्रीडम। आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। Who was the chairman of drafting committee of the constitution? संविधान के प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? अरुणा आसफ अली, राजेंद्र प्रसाद, जे एल नेहरू और बी आर अंबेडकर। सौरभ ने कहा है हाँ डी डी आ रहा है, दिलीप, सोनम, सौरभ, रिंकू, अमन, ठीक है, उमा गोपाल, प्रियंका, रिम्पा, ठीक है, प्रसन्नजीत। यहां पे करेक्ट आंसर होगा बी आर अंबेडकर। अब आपको बताना है कि ड्राफ्टिंग कमेटी में कितने मेंबर्स थे। ये आपका थर्ड होमवर्क होगा, थर्ड होमवर्क जो कि आपको कमेंट में लिखना है। जब ये वीडियो खत्म हो जाएगा, मतलब क्लास खत्म हो जाएगी, आपको कमेंट में लिखना है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है article 21 A of the Indian Constitution is related to, भारतीय संविधान का अनुच्छेद 21 ए किससे संबंधित है? इक्वालिटी, फ्रीडम, एजुकेशन और रिलीजन। यहां पे आ गया एजुकेशन, एजुकेशन, एजुकेशन। हाँ भैया, तो यहां पे करेक्ट आंसर होगा एजुकेशन से रिलेटेड है। अब देखिए इसको कौन से अमेंडमेंट से किया गया? एट्टी सिक्स्थ अमेंडमेंट से किया गया। आप ईयर बताएंगे कि कौन से ईयर में हुआ है, फटाफट से बताएंगे कि कौन से ईयर में हुआ है। आ गए लोगों के 2002, मनीषा, राखी, अफसाना, बहुत बढ़िया। 2002 is the correct answer. Sorry 2022 क्यों लिख रहा हूं, 2002 होगा, 22 तो अभी चल रहा है। हाँ चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। Where was doctor Bhimrao Ambedkar elected in the constituent assembly? Doctor Bhimrao Ambedkar संविधान सभा में कहां से चुने गए थे? महाराष्ट्र, न्यू दिल्ली, वेस्ट बंगाल और पंजाब। यहां पर अनामिका ने, ठीक है, सौरभ ने कहा सर बंगाल, प्रसन्नजीत। थोड़ा सा एनर्जी लोगों में कम लग रही है दोस्तों, थोड़ा सा कम लग रही है। इकरा, नेहू, तो एक बार फटाफट बताएंगे हाउ इज द जोश वॉरियर, क्या आपका जोश कम हो गया है? फटाफट से बताएंगे, क्या आप सच में थक गए हैं? क्योंकि अपनी क्लास में थकना तो मना है। हाँ, West Bengal is the correct answer. यहां पे करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा वेस्ट बंगाल। बहुत बढ़िया। सौरभ ने कहा है नहीं सर नहीं थके हैं। कविता कह रहे हैं सर कंटिन्यू करिए। मेघा ने भी कहा है सर। विजय कह रहे हैं सर हाई। बहुत बढ़िया गाइस। चलिए अपन ने 75% जो वॉर थी वो जीत ली है। शुभ्रा बहुत बढ़िया, थके नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं। The elements of the directive principle of state policy are explained in the article. राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत के तत्वों का उल्लेख अनुच्छेद डैश में किया गया है। 36 से इक्यावन, 12 से 35, 5 से 11 और नन ऑफ द अबव. चलिए सभी लोग कह रहे हैं 36 से इक्यावन। सौरभ ने कहा है सर ऑप्शन नंबर ए मतलब 36 से इक्यावन। अफसाना कह रहे हैं सर 100%।
चलिए चलिए बहुत बढ़िया, सभी क्या आ रहे हैं यहाँ पे एकदम करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा फ्रॉम 36 टू 51। अभी हमने देखा था यहाँ पे 12 से 35 किसकी बात करता है, फंडामेंटल राइट। 5 से 11 किसकी बात करता है, सिटीजनशिप। ये डीपीएसपी जिसको आयरलैंड से लिया गया था, ये भी याद रखते हैं। आगे बढ़ेंगे, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर ये रहा। The council of minister is collectively responsible to the, मंत्री परिषद सामूहिक रूप से किसके प्रति उदारदायी है? प्राइम मिनिस्टर, राज्यसभा, लोकसभा और नन ऑफ द अबव। यहां पे कहा है लोकसभा कह रहे हैं प्रसन्नजीत, सौरभ कह रहे हैं राज्यसभा। कंफ्यूजन थोड़ा सा आ गया है लोगों को। प्रसन्नजीत ने कहा सर लोकसभा के साथ जाएंगे, करेक्ट कर दीजिए उसको। विहान ने भी कहा है। सुनील बोल रहे हैं सर आईसीएआर की क्लास हो रही। नहीं सुनील, यहां पर सारे क्लासेस मिक्स हैं, मतलब ये जो क्वेश्चंस हैं ये आपके एसएससी, रेलवे और आईसीएआर यहां पर पूछे जाएंगे, ठीक है। तो कंफ्यूज मत रहिए, ये सारे एग्जाम्स के लिए है। आगे बढ़ेंगे, यहां पे करेक्ट आंसर होगा लोकसभा। राज्यसभा जो बोल रहे हैं वो बिल्कुल गलत है। हाँ गुप्ता, गुप्ता जी यहां पर लोकसभा सही होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक बार फटाफट से सारे लोग शेयर कर दीजिए और एक बार लाइक कर दीजिए। हाँ बिल्कुल सही है लोकसभा। प्रदीप चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। Which of the following is under the state list, निम्नलिखित में से कौन राज्य सूची में अंतर्गत आता है? एग्रीकल्चर, क्रिमिनल, एजुकेशन, डिफेंस। देख लीजिए भैया यहां पे स्टेट लिस्ट की बात की जा रही है, so don't get confuse with the question because they are asking about the state list, तो आपको बिल्कुल सही बताना है। यहां पे नेहू, दिलीप, प्रियंका, सौरभ, नरेंद्र, चंद्रा, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, सभी लोग के करेक्ट आंसर आ रहे हैं। यहां पे करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा एग्रीकल्चर। जैसा कि आपने देखा है कि जो भी एग्रीकल्चर डिसीजन लिए जाते हैं, मतलब मेनली वो किससे लिए जाएंगे, स्टेट से, ठीक है। हाँ एग्रीकल्चर। बाकी जो डिफेंस, क्रिमिनल और एजुकेशन आता है ये सेंट्रल लिस्ट में आएगा, मतलब यूनियन लिस्ट में आएगा। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। How many types of writs are there in the Indian constitution, भारतीय संविधान में कितने प्रकार के रिट्स हैं? पांच, चार, तीन, दो। यहां पे लोग कह रहे हैं दिलीप पांच कह रहे हैं, सौरभ पांच, प्रसन्नजीत बहुत बढ़िया, मनीषा, अफसाना, प्रसन्नजीत सभी के आगे हैं। यहां पे करेक्ट आंसर होगा फाइव रिट्स होते हैं। कितने? फाइव रिट्स होते हैं। आर्टिकल 32 में है, तो ये भी याद रखेंगे कौन कौन से हैं। तो एक तो है अपना हेबियस कॉर्पस, ठीक है, दूसरा कौन सा है मैंडमस, कौन सा है मैंडमस, फिर है प्रोहिबिशन, फिर है सर्शरी, फिर लास्ट कौन सा है भैया कुओ वरंतो, ठीक है, कुओ वारंतो अभी हमने देखा। बाय what authority मतलब आप किस हक से बैठे हैं इस पद पर। हैबियस कॉर्पस मतलब इलीगल डिटेंशन, मतलब अगर किसी ने सजा कर ली है, काट ली है, फिर भी रखा गया है। मैंडमस वी कमांड, हम ड्यूटी याद दिलाते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, How many members are nominated by the president in Rajya Sabha? Rajya Sabha में राष्ट्रपति द्वारा कितने सदस्य मनोनीत किए जाते हैं? 12, 15, 10, 14। यहां पे कह रहे हैं, यहां पे 12 12 12 12 आ रहा है, तो भैया हमने पहले ही पढ़ लिया 12 है। आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। Liberty is the freedom of individual express without external hindrance to personality said by. स्वतंत्रता एक व्यक्तित्व के लिए बाहरी बाधाओं से के बिना व्यक्त करने में स्वतंत्रता है द्वारा कहा गया था। लक्ष्मी सिले, जीडी कोले और टीएच ग्रीन। यहां पे लोग कह रहे हैं सर कोले, विहान ने कहा है, स्वाति ने अभी नहीं दिया है आंसर, ठीक है। नेहू कह रहे हैं सर कोले, बाकी लोग क्या कह रहे हैं? हाँ सोनू, ऐसे सवाल जो हैं ये किसी भी एग्जाम में आ सकते हैं, क्योंकि यहां पर एक तो हम संविधान जो कि आज गणतंत्र दिवस है उसके बारे में जान रहे हैं, और बाकी हमारी पॉलिटी तो किसी भी एग्जाम में आ जाती है ऐसे क्वेश्चन। यहां पे करेक्ट आंसर होगा कोले। बहुत बढ़िया सौरभ, वेरी गुड। हाँ प्रोफेसर कोले थे, बिजॉय, कविता, वेरी गुड। आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है seventy third constitutional amendment act deals with the following. ये तो भैया अभी किए थे, पंचायत से है, ठीक है, किससे है? पंचायत से है। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला प्रश्न है, which among the following political party was single largest party in the constitution assembly? निम्नलिखित में से कौन सा राजनीतिक पार्टी संविधान सभा में सबसे बड़ी पार्टी थी? Indian National Congress, Muslim League, Swaraj party और जनता पार्टी। यहां पे सौरभ ने कहा sir INC, Adarsh, Shubhra, Sonam, Uma Gopal, Afsana, Manisha, very good. यहां पर करेक्ट आंसर होगा आईएनसी, मतलब इंडियन नेशनल कांग्रेस, ठीक है। अब बताइए आईएनसी को महात्मा गांधी जी ने कौन से ईयर में प्रिसाइड किया? फटाफट से बताएंगे महात्मा गांधी जी ने। हाँ श्रमिष्ठा बिल्कुल सही है। प्रसन्नजीत ने सबसे पहले रिप्लाई किया है सर 1924। अफसाना कह रहे हैं 1925। अफसाना 1925 नहीं होगा क्योंकि 1925 में तो सरोजिनी नायडू ने किया था। किन्होंने किया था? सरोजिनी नायडू ने। महात्मा गांधी जी ने 1924 बेलगांव में किया। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर यह रहा, From when women were guaranteed the right to vote in British India? British Bharat में महिलाओं को मतदान का अधिकार कब से दिया गया? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन गाइस, भूलना नहीं है। 1920, 21, 22, 23। ऑप्शन भी देखिए कैसे दिया इन्होंने भैया, 20, 21, 22, 23, मतलब कंफ्यूजन करने का पूरा प्लान है इनका।
अमीषा कह रही है 23, रिम्पा कह रही है 20, अफसाना कह रहे हैं सर 20 में कंफ्यूजन। देखा कंफ्यूज हो गए लोग, तीन ऑप्शन आ गए, 1920 भी आ रहा है लोगों की तरफ से, 21 भी आ रहा है और 23 भी आ रहा है। 22 को छोड़ दिया बेचारे, उसको क्यों छोड़ दिया, उसको भी ले आते हैं। यहां पे करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा 1921। बहुत बढ़िया, हाँ रिम्पा आप बिल्कुल सही हैं, सौरभ वेरी गुड, यही कॉन्फिडेंस चाहिए है। चलिए रंजन वेरी गुड, आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, what does we the people of India as mentioned in the preamble of the constitution of India mean? Bharat के संविधान के प्रस्तावना में वर्णित हम भारत के लोग का क्या अर्थ है? Sovereignty lies with the chief justice of India, sovereignty lies with the people of India, sovereignty lies the political parties, sovereignty lies with the speaker of Lok Sabha. Saurabh ने कहा सर बी, दिलीप कह रहे हैं सर बी, रिम्पा ने कहा ए। ए कैसे होगा? A is not the correct answer of this question. यहां पर विहान ने स्किप किया है, लेकिन स्किप क्यों कर रहे हो guys? We the people of India solemnly constitution resolve in किसमें? सोवरेन, सेकुलर, सोशलिस्ट, ठीक है, डेमोक्रेटिक एंड रिपब्लिक। तो भूलना क्यों है? तो यहां पे देखिए जो वी की बात की गई है ना, ये पीपल की बात की गई है। किसकी? पीपल की, मतलब हम नागरिक लोग। तो यहां पे सोवरेनिटी लाइज भी किस पे करेगी? पीपल ऑफ इंडिया, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। When was the representation of people act passed? जन प्रतिनिधित्व कानून कब पारित किया गया था? 1951, 45, 55 और 49। हाँ विहान, ये बहुत अच्छी बात है। देखिए विहान, अगर आप स्किप कर रहे हैं और आपको पता है सर कि मैं तुक्का नहीं मार रहा था, मतलब आप निगेटिव मार्क्स से बच रहे हैं। बहुत बढ़िया। देखिए जब आपको नहीं बन रहा है, अगर आप अभी से आदत डालोगे कि नहीं बन रहा है तो रिप्लाई वहां पर थोड़ा सा ब्रेक लेना पड़ेगा। बहुत बढ़िया। इक्यावन इक्यावन लोग कह रहे हैं, सौरभ ने कहा इक्यावन, बिजॉय, अफसाना कह रही है सर 45, बट इक्यावन सही है यहां पर, 1951 करेक्ट होगा। ठीक है, गलतियों से गलतियां ना करिए, गलतियां आपको गलती की ओर लेकर जाएगी, लेकिन सबक अगर सीख गए तो जीत भी दिलाएगी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, Who among the following headed the fundamental right sub committee in the Constitution Assembly 1946? 1946 में निम्नलिखित में से किसने संविधान सभा में मौलिक अधिकार उप समिति का नेतृत्व किया? जेबी कृपलानी, गोपीनाथ बोरदोलोई, के एम मुंशी और मावलंकर जी। बताइए।
यहां पे लोग कह रहे हैं सर मुंशी, कुछ लोग कह रहे हैं सर जेबी कृपलानी, मुंशी मुंशी मुंशी, दीप्ति, पवन, सलोनी, नेहू, उमा गोपाल, रंजन ने स्किप किया है, बहुत बढ़िया। यहां पे करेक्ट आंसर लेकिन जेबी कृपलानी है, ठीक है, क्या है? जेबी कृपलानी। हाँ प्रिया बहुत बढ़िया, नेहू बहुत बढ़िया, हाँ विहान बिल्कुल सही है आप, कृपलानी बिल्कुल सही है, यस सौरभ वेरी गुड। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। How many fundamental duties are mentioned in the Indian Constitution? भारतीय संविधान में कितने मौलिक कर्तव्यों का उल्लेख है? सिक्स, इलेवन, ट्वेल्व और थर्टीन। सौरभ ने कह दिया इलेवन सर, निशु कह रही है सर ए, सिक्स नहीं है, सिक्स नहीं है भाई, सिक्स नहीं है। यहां पे उमा गोपाल सिक्स नहीं होगा, करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा इलेवन। आपको ये याद रखना है। देखिए ये कौन से अमेंडमेंट एक्ट से आया था? फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट से, ठीक है, 1976, ये भी याद रखेंगे। स्वर्ण सिंह कमेटी, कौन? स्वर्ण सिंह कमेटी, जिनके थ्रू फंडामेंटल ड्यूटी आई। और आपको याद रखना है कि इलेवन है, कौन से आर्टिकल में है, फटाफट से सभी लोग बताएंगे, आर्टिकल बताइए। आर्टिकल इक्यावन विहान ने दे दिया है, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। यहां पे इक्यावन आर्टिकल में है। और हमने फंडामेंटल ड्यूटीज कहां से ली है? यूएसएसआर, रशिया से, ठीक है, ये भी याद रखना है। चलिए, हाँ इक्यावन ए है भैया। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, Which article of the Indian Constitution deals with the administration of scheduled areas and tribal areas? भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद अनुसूचित क्षेत्रों और जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन से संबंधित है? आर्टिकल 214, 240, 244 और 248। देखते हैं, ये थोड़ा सा सवाल जो है किस क्या है, कतई जहर वाला सवाल है, ठीक है, तो ध्यान से आंसर देंगे सभी लोग। ओ भाई ये क्या है, ये तो सभी लोगों ने भैया मार दिया इस क्वेश्चन को। अफसाना कंफ्यूज है ऑप्शन नंबर टू के साथ, सर 240 होगा, 244 44 आ रहे हैं सभी के। यहां पे करेक्ट आंसर होगा 244। बहुत बढ़िया, कतई जहर वाला सवाल था लेकिन बहुत बढ़िया तरीके से आपने इसे हैंडल किया। कहते हैं ना, जंग ना तो तलवार की है ना ही क्या है हथियार की है, ये जंग जो है वो धार वाले जवाब की है। क्योंकि अगर आपके जवाब में धार है मतलब कॉन्फिडेंस है तो आप बिल्कुल करेक्ट होंगे। आगे बढ़ेंगे। How many members of the Constituent Assembly appended their signature to the Constituent as finally passed? संविधान सभा के कितने सदस्यों ने आखिरकार संविधान में अपना हस्ताक्षर किया? 299, 324, 302 और 284।
कई लोग सौरभ कह रहे हैं 299 कैसे, अच्छा ठीक है, अफसाना भी कह रहे हैं 299। मैं आप लोग को बताना चाहूंगा भैया, अगर हमारी क्लास में भैया कितने, अगर 600 एस्पिरेंट हैं तो इसमें से 2-3 ऐसे होंगे जो खुरापाती होंगे, खुरापाती होंगे, सारे के सारे लोग साइन नहीं करेंगे, तो 299 तो पूरे मेंबर ही थे, तो उसमें कुछ खुरापाती भी तो होंगे, और वो खुरापाती को अगर हम माइनस कर दें तो दो सौ चौरासी लोगों ने साइन किया। कितने लोगों ने? दो सौ चौरासी लोगों ने, कुछ तो खुरापात भी थे। चलिए बहुत बढ़िया, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। On which day did the Constituent Assembly finally pass the Constitution? किस दिन संविधान सभा ने अनंत संविधान पारित किया? 15 जनवरी 1950, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास, 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस और 26 जनवरी 1950। हाँ दो सौ चौरासी उसका करेक्ट था। इसका बताइए, अफसाना ने कहा सर डी हंड्रेड परसेंट छब्बीस जनवरी 1950। तो भैया यहां पर करेक्ट, लेकिन उन्नीस सौ उनचास होगा, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास। हाँ B is the correct answer, बहुत बढ़िया प्रसन्नजीत। 1950 कैसे होगा? हाँ उन्नीस सौ उनचास करेक्ट है। हाँ डी नहीं बी होगा, वेरी गुड। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, who presides over the Lok Sabha? Lok Sabha की अध्यक्षता कौन करता है? Speaker, president of India, prime minister और नन ऑफ द अबव. ठीक है, यहां पे लोगों का आ रहा है, प्रसन्नजीत ने कहा है ए ए ए आ रहा है सभी का, सौरभ, साथी, प्रसन्नजीत, प्रणव, अमन, विजय, अकबर, अंजलि, शुभराज, सौरभदीप, ठीक है, विहान, वेरी गुड। यहां पर करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा स्पीकर। अभी कौन है? ओम बिरला है, ठीक है, हमने पहले ही पढ़ लिया, पहले कौन थे? जीवी मावलंकर थे, ये भी याद रखना है आपको। कौन से आर्टिकल में है बताइए? लोकसभा कौन से आर्टिकल में है? 81 में है। हाँ बिल्कुल। देखिए गाइस, कभी ना डरना नहीं है आपको, हमेशा आपको अगर देखिए नहीं बन रहा है ये क्लास में स्किप कर रहे हो ठीक है अपने कॉन्फिडेंस के लिए, लेकिन याद करना बहुत जरूरी है। क्या करना जरूरी है? याद। और अगर आप यहां पर आंसर दे देते हो, गलती होती है, डीमोटिवेट बिल्कुल मत होइए। क्यों? क्योंकि अगर आपको यहां गलत हुआ तो वो पक्का सेंटर पे गलत नहीं होगा, क्योंकि आपने सुधार किया है। लेकिन यहां पर आपको ध्यान देना होगा, ठीक है। हाँ चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। The Panchayati Raj system under the part nine of constitution of India does not apply to the state of. Bharat के संविधान के भाग 9 के तहत पंचायती राज व्यवस्था किन राज्यों पर लागू नहीं होती है? असम, मिजोरम, नागालैंड, नागालैंड, मेघालय, त्रिपुरा और नागालैंड, मेघालय, मिजोरम, सिक्किम, त्रिपुरा और मेघालय।
फटाफट से बताएंगे। सभी लोग कह रहे हैं यहाँ पे थ्री थ्री, कुछ कह रहे हैं ए, मतलब सौरभ ने कहा है सर सी, कुछ लोग ए कह रहे हैं, प्रदीप ए कह रहे हैं, ओके। कॉन्फिडेंस, देखिए आंसर उसी का सही होगा जो कॉन्फिडेंस होगा, कॉन्फिडेंट रहिए। यहां पे करेक्ट आंसर जो है वो ऑप्शन नंबर थ्री है। बहुत बढ़िया योद्धाओं, इसी कॉन्फिडेंट को रखिए अपने साथ, मजाक नहीं। यहां पर एग्जाम लाइन वाइज लाइन निकल कर चले जाएंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। The idea of fundamental right was adopted from, मौलिक अधिकारों के विचार को कहां से अपनाया गया था? साउथ अफ्रीका, चाइना, अमेरिका। ओ भैया चाइना को काट दो, चाइना तो ऑप्शन में ही नहीं रहना चाहिए। अमेरिका और पाकिस्तान, पाकिस्तान भी काट दो। यूएसए, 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 ठीक है, बहुत बढ़िया। यहां पे करेक्ट आंसर होगा अमेरिका, ठीक है। ये पता नहीं चाइना और पाकिस्तान क्यों रख दिया यहां पर। आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। Before 1947 26 January was called as, 1947 से पहले 26 जनवरी को क्या कहा जाता था? मार्टिस डे, कॉन्स्टिट्यूशन डे, पूर्ण स्वराज और रिपब्लिक डे। यहां पर सौरभ ने कहा है सर सी होगा, मतलब पूर्ण स्वराज डे। अनिल कह रहे हैं डी, सर रिपब्लिक डे ही कहते थे। थ्री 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 आ गया है, प्रसन्नजीत ने भी कह दिया है, बेगिस्तान भाई, रिम्पा, ठीक है। यहां पे करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा आपका पूर्ण स्वराज। देखिए 26 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले हम पूर्ण स्वराज कहते थे, बाद में इसे रिपब्लिक डे कहा गया, ठीक है। हाँ, रिपब्लिक पूर्ण स्वराज होगा। और अब आपको बताना है कि कॉन्स्टिट्यूशन डे कब होता है, कॉन्स्टिट्यूशन डे कब मनाते हैं हम? हाँ सिद्धि ठीक है, C is the correct answer. हाँ यहां पर करेक्ट है 26 नवंबर। 26 नवंबर जो है उसको हम एज अ कॉन्स्टिट्यूशन डे मनाते हैं। बहुत बढ़िया, आगे बढ़ेंगे। When was the first Indian Republic Day celebrated? पहला भारतीय गणतंत्र दिवस कब मनाया गया था? 26 जनवरी 1950, 15 अगस्त 1948, 26 नवंबर 1949 और 30 जनवरी 1950। यहां पे लोगों का आ रहा है सर 26 जनवरी 1950, 26 जनवरी यहां पे बिल्कुल सही है भैया, क्योंकि हम 26 जनवरी 26 जनवरी को ही मनाएंगे। नवंबर में क्यों मनाएंगे, अगस्त में क्यों मनाएंगे, और 30, 30 जनवरी को भैया ऑप्शन तो ठीक है, करेक्ट है, जनवरी के लिए दिया है, लेकिन करेक्ट क्या होगा? 26 जनवरी, हम 26 जनवरी को मनाएंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। The article in the Indian Constitution pertaining to rights against discrimination, the article in the Indian Constitution pertaining to the right against discrimination, article 16, 17, 21 और 15।
यहां पे लोगों ने कहा है सर आर्टिकल 17, प्रसन्नजीत कर रहे हैं सर आर्टिकल 15, सौरभ ने कहा आर्टिकल 15। हाँ बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। यहां पे करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा आर्टिकल 15। क्यों? क्योंकि देखिए आर्टिकल 14 बात करता है किसकी? राइट टू इक्वालिटी की। किसकी? राइट टू इक्वालिटी की। 15 बात करता है प्रोहिबिशन ऑफ डिस्क्रिमिनेशन। भैया जो जेंडर मतलब सेक्स, कास्ट, रिलीजन, हमें ये नहीं करना है। 16 क्या बोलता है? क्या बोलता है 16? इक्वल अपॉर्चुनिटी की बात करता है कि नहीं करता है? किसकी बात करता है 16 बताइए? आर्टिकल 16। चलिए बहुत बढ़िया। 19 तो फ्रीडम की बात करता है, फ्रीडम ऑफ स्पीच की, ठीक है, ये भी याद रखना है। 18 क्या कहता है भैया? टाइटल नहीं लगाना है। हाँ बहुत बढ़िया। 17 बोलता है अनटचेबिलिटी नहीं होनी चाहिए। आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। First full time female finance minister of India is, Bharat की पहली पूर्णकालिक महिला वित्त मंत्री डैश है। सरोजिनी नायडू, इंदिरा गांधी, निर्मला सीतारमन और मेनका गांधी। भैया यहां पर बताइए पहली महिला कौन बनी? नेहा बोल रहे हैं सर निर्मला जी, निर्मला निर्मला आ गया सभी का answer option number C. Rakhi, Sonam, Rimpa, Akbar, Anjali. यहां पर करेक्ट आंसर होगा निर्मला सीतारमन, ठीक है। हम तो बोलते हैं भैया पॉलिटिक्स में भी क्या होना चाहिए? कंपटीशन एग्जाम होना चाहिए। क्या होना चाहिए? Competition exam. और हमारे यहाँ के स्टूडेंट को लेके जाइए, जितनी भी छोरियां हैं छोरों से कम ना है, इनको बैठाइए, ठीक है। पढ़ाई करते रहिए दोस्तों, क्योंकि हमें अच्छा काम करके दिखाना है। आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। Who was the first elected president of Constituent Assembly? संविधान सभा का पहला निर्वाचित अध्यक्ष कौन थे? B R Ambedkar, J B Kripalani, Jawaharlal Nehru, Rajendra Prasad. बड़ा आसान सा क्वेश्चन है यहाँ पे, ठीक है ठीक है, राजेंद्र राजेंद्र प्रसाद, ठीक है, बहुत बढ़िया सौरभ। यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। The first meeting of the Constituent Assembly was held in New Delhi on 9 December 1946 at the Constituent Assembly Hall, which is known as. 9 दिसंबर 1946 को नई दिल्ली में संविधान सभा की पहली बैठक संविधान सभागृह में हुई थी, जिसे अब कहा जाता है central hall of parliament, Lok Sabha chamber, Rajya Sabha chamber और लाइब्रेरी बिल्डिंग।
विहान ने कहा सर सेंट्रल, प्रसन्नजीत ने कहा है सर सेंटर, सौरभ कह रहे हैं नहीं सर डी ऑप्शन करेक्ट होगा, मतलब सौरभ डी के साथ जा रहे हैं, बाकी सेंट्रल हॉल के साथ जा रहे हैं। क्या बात है, सोनी बोल रही है डी, नेहू भी बोल रही है डी, राखी ने डी कहा है, कुछ लोग स्किप कर रहे हैं। यहां पे करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा सेंट्रल हॉल। क्या होगा? Central hall. बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, लेकिन एक बार गाइस फटाफट से सारे लोग लाइक करेंगे और शेयर कर देंगे जिससे ज्यादा से ज्यादा लोग जुड़ सके। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। चलिए अगला प्रश्न, the four headed lion adopted as a national emblem by the government of India is located in. Bharat सरकार द्वारा राष्ट्रीय प्रतीक के रूप में अपनाया गया चार सिर वाला शेर डैश में स्थित है, आगरा, मथुरा, सारनाथ और वृंदावन। यहां पर लोगों का आ गया शैलेश, अनिल, सोनम, रिम्पा, अफसाना, दिलीप। चले यहां पे करेक्ट आंसर होगा सारनाथ। बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, Which article states about the equality opportunity in matters of public employment? कौन सा अनुच्छेद सार्वजनिक रोजगार के मामलों में अवसर की समानता के बारे में बताता है? आर्टिकल 14, 15, 16, 18। अब भी डिस्कस किया, जल्दी से बताइए। यहां पे 16, 16, 16 आ गए हैं। अफसाना, दिलीप, वेरी गुड। यहां पे करेक्ट आंसर होगा आर्टिकल 16। 14 बात करता है राइट टू इक्वालिटी, 15 बात करता है प्रोहिबिशन और डिस्क्रिमिनेशन के जो जेंडर, कास्ट और सेक्स के वो है, ठीक है। आर्टिकल 18 बात किसकी करता है? Prohibition of untouchability, very good. नहीं सॉरी, आर्टिकल किसकी बात करता है? 18 टाइटल्स की, ठीक है। 17 बात करता है अनटचेबिलिटी की, ये भी याद रखेंगे, कंफ्यूज नहीं होना है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है name of writs, meaning of writs, quo warranto, mandamus, habeas corpus, certiorari, you may have the body, by what warrants to be certified, we command. यहां पर आप एलिमिनेट कर सकते हो बड़े आसानी से, बड़े आसानी से इसको एलिमिनेट कर सकते हो। शैलेश कह रहे हैं सर ऑप्शन नंबर डी होगा, सौरभ ने कहा सर डी, अकबर ने कहा है डी। अब चलिए देखते हैं कैसे डी होगा। देखिए यहां पर अभी हमें पता है कुओ वारंटो क्या बोलता है, व्हाट अथॉरिटी, ठीक है। तो अभी यहां पर व्हाट अथॉरिटी दिख रहा है, नहीं दिखा हमें। मैंडमस के हम पास गए तो मैंडमस कहता है वी कमांड, मतलब सेकंड ऑप्शन डी के साथ जा रहा है। सेकंड ऑप्शन डी के साथ कहां है? अरे एक ही में है, बाकी तो सब में है, है ही नहीं, तो एक ही होगा। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर 4 होगा। बहुत बढ़िया, ऐसे हम एलिमिनेट कर सकते हैं। वेरी गुड अफसाना, अकबर सी नहीं होगा, डी होगा करेक्ट आंसर। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, on which principle is the local self government based? स्थानीय स्व सरकार किस सिद्धांत पर आधारित है? Decentralisation of power, centralisation of power, economic growth, maintenance of law and order. Saurabh ने कहा है ए होगा सर, ए होगा। चलिए फटाफट से बता दीजिए। ए ए आ रहा है, विहान, प्रसन्नजीत, अफसाना, सुजाता, सुचित्रा, जुबेर, यहां पे करेक्ट आंसर होगा ए। भैया यहां पे बनाने का मतलब ही यही था, आर्टिकल 40, किसका? आर्टिकल 40, जहां पर महात्मा गांधी जी ने कहा कि पावर को डिस्ट्रीब्यूट करना चाहिए, मतलब डिसेंट्रलाइज करना चाहिए। तो और यहां पर उन्होंने यह भी कहा था अगर एक अच्छी मतलब राजा की जरूरत है, मतलब यहां पे एडमिनिस्ट्रेशन की जरूरत है, तो ट्रांसफर होना जरूरी है। भैया ट्रांसफर होना जरूरी है। क्यों? अगर ट्रांसफर नहीं होगा दबदबा बना के बैठ जाएगा और रोज मिठाइयां खाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, sixty first constitutional amendment act is related to, इकसठवां संवैधानिक संशोधन अधिनियम किसे संबंधित है? Providing reservation of seats to schedule caste, right to education, lowering the age of voting from 21 to 18 और लैंड रिफॉर्म। हाँ चलिए सी सी ऑप्शन आ गया है, सी ऑप्शन आ गया है यहां पर, बहुत बढ़िया। यहां पर करेक्ट आंसर जो होगा वो ऑप्शन नंबर सी होगा। यहां पे lowering the age of voting, पहले 21 थी, बाद में इसको 18 कर दी गई इकसठवें अमेंडमेंट से। अब देखिए यहां पर बात चल रही है जो मैरिज एज है किसकी, लड़कियों की, उसको 18 से 21 की जा रही है। अब आप लोग कमेंट बॉक्स पे बताएंगे जब ये क्लास हो जाएगी क्या 18 से 21 सही है या नहीं है, ठीक है, आप लोग बताएंगे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, how many spokes are there in the Ashoka Chakra depicted on the national flag of India? Bharat के राष्ट्रीय ध्वज के दर्शाए गए अशोक चक्र में कितनी तीलियां हैं? 36, 24, 16, 32। यहां पर आ गया 24, 24, 24 आ गया है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया प्रशांत, नेहू, रिम्पा, तुषार, अफसाना, आदित्य, बिल्कुल यहां पे करेक्ट आंसर होगा 24। और ये जो चक्र होता है वो कौन से कलर का होता है? तो याद कर लीजिए नेवी ब्लू। ठीक है, आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, When was the last session of the Constituent Assembly held? संविधान सभा का अंतिम सत्र कब आयोजित किया गया था? 26 जनवरी 1950, 24 जनवरी 1950, 29 जनवरी 1952 और 26 जनवरी उन्नीस सौ उनचास।
यहां पे 24 जनवरी आ गया सभी लोगों का, 24 जनवरी 24 जनवरी। तो भैया सही आंसर यहां पे 24 जनवरी है। और भैया 24 जनवरी को ही क्या एक्सेप्ट कर लिया गया था? अपना नेशनल एंथम एक्सेप्ट कर लिया गया था। ठीक है, फटाफट से गाइस एक बार लाइक करेंगे और शेयर करेंगे, क्योंकि हम एकदम अंतिम पड़ाव में आ चुके हैं। युद्ध के अंतिम पड़ाव में हार मत मानिएगा। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। Who headed the Union Powers Committee of the Constituent Assembly? विधानसभा की केंद्रीय अधिकारक समिति अध्यक्षता किसने की थी? Rajendra Prasad, Jawaharlal Nehru, Sardar Patel, doctor B R Ambedkar. यहां पर लोगों के आ रहा है sir JL JL Nehru, JL Nehru, Dilip कह रहे हैं, सौरभ कह रहे हैं, शुभम कह रहे हैं, रिम्पा कह रहे हैं, नहीं सर ऑप्शन नंबर टू होगा। तो यहां पर देखते हैं मिन्हा मंजू भी कह रही है बी होगा। तो भैया सभी लोगों ने बी कह दिया है, JLN JLN JLN. Raidev यहां पे फोर ऑप्शन नहीं होगा, यहां पे सेकंड ऑप्शन होगा। आगे बढ़ते हैं, देखिए गाइस यहां पे 319 लाइक हैं, इसको फटाफट से 330 करते हैं। हाँ नेहू आप सही हैं, कविता वेरी गुड। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। Who was the president of India when anti defection bill was passed? दल बदल विरोधी बिल पारित होते समय भारत के राष्ट्रपति कौन थे? वेंकटरमन, नीलम संजीव रेड्डी, ज्ञानी जेल सिंह और शंकर दयाल शर्मा। फटाफट से बताएंगे। लोगों ने कहा है सर जेल जेल, अरे जेल भैया क्यों, पूरा नाम बताइए। ऑप्शन नंबर सी, अच्छा मोहम्मद ने लिख दिया है ज्ञानी जेल सिंह, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, सभी को बिल्कुल सही बिल्कुल सही। यहां पे करेक्ट आंसर होगा ज्ञानी जेल सिंह। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। Deferment of the adult franchise for 15 years was advocated in Constituent Assembly by. संविधान सभा में वयस्क मताधिकार को 15 वर्षों तक स्थगित करने वकालत किसके द्वारा की गई थी? राजेंद्र प्रसाद, जवाहरलाल नेहरू, मौलाना आजाद और भीमराव अंबेडकर। यहाँ पे सी सी आ रहा है, मतलब मौलाना आजाद कह रहे हैं लोग, बेगिस्तान बोल रहे हैं, ठीक है। कविता बोल रही है डी होगा, रिम्पा बोल रही है सर सी। यहां पे करेक्ट आंसर जो होगा वो मौलाना आजाद होगा, बिल्कुल सही है यहां पर प्रसन्नजीत वेरी गुड, नेहू आप बिल्कुल सही हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है Who was the first nominated deputy chairman of the Constituent Assembly? संविधान सभा के प्रथम मनोनीत उप, उप सभापति कौन थे? टीटी कृष्णमाचार्य, कृष्णमाचार्य सॉरी वीटी कृष्णमाचारी और H C Mukherjee, Frank Anthony. Saurabh ने कहा है सर एच सी मतलब एच सी मुखर्जी के साथ जा रहे हैं, सी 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 सी, तो भैया सी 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 मतलब सी नहीं, ये कहां से आ गया भैया? फ्रैंक एंथोनी होंगे यहां पर बोल रहे हैं, डिप्यूटी चेयरमैन की बात की गई थी, ठीक है, डिप्यूटी चेयरमैन।
हाँ, यहां पे मोहम्मद ने ने कर दिया स्किप। ठीक है, आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। What is the salary per month of the president of India? Bharat के राष्ट्रपति की मासिक वेतन कितनी है? पांच लाख, एक लाख, पचहत्तर हजार, पचास हजार। यहां पे लोगों ने कहा सर पांच लाख, पांच लाख के साथ जा रहे हैं, तो भैया पांच लाख, पांच लाख बहुत बड़ी रकम है। देखते हैं इस जवाब से कौन जीतता है पांच लाख रुपए। कुछ लोग कह रहे हैं एक लाख, भैया एक लाख नहीं है, ज्यादा कीमत पे जाइए, पांच लाख, बिल्कुल पांच लाख करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, the Supreme Court introduce the basic structure doctrine in which of the following cases? Supreme Court ने निम्नलिखित में से किस मामले में मूल संरचना सिद्धांत पेश किया? गोपालन केस, संस्कारी शंकारी केस, बेरुबारी केस और केशवानंद भारती। चलिए यहां पे डी डी ऑप्शन आ रहा है, डी डी वेरी गुड। यहां पे करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा option number D, Kesavananda Bharati case, जिसके बाद से आ गया अपना बेसिक स्ट्रक्चर। भैया वहां पे कह दिया गया आप कुछ भी चेंज करो, बेसिक स्ट्रक्चर चेंज नहीं होना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। In how many phases was the constituent assembly conducted? संविधान सभा का संचालक कितने चरणों में किया गया था? चार, तीन, दो, पांच। यहां पे स्किप कर रहे हैं लोग, कई लोग कह रहे हैं सर पांच में हुआ था, कई लोग कह रहे हैं यहां पे तीन में हुआ था। यहां पे करेक्ट आंसर होगा तीन। बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। Who said as the world sleeps India awakes to freedom? किसने कहा when the world sleeps India will awake to freedom? M K Gandhi, Jawaharlal Nehru, Abdul Kalam Azad और वल्लभ भाई पटेल। लोग कह रहे हैं बी ऑप्शन, बी ऑप्शन मतलब जेएल नेहरू, जेएल नेहरू के साथ जा रहे हैं, चाचा जी के साथ जाएंगे सभी लोग। तो भैया चचा जी बिल्कुल सही है, यहाँ पे चचा जी बिल्कुल करेक्ट हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। Who among the following the member of the Constituent Assembly? निम्नलिखित में से कौन सा विधानसभा का सदस्य था? नेकी राम शर्मा, छोटू राम, रणबीर सिंह हुड्डा और शेर, श्री शेर सिंह। यहां पे लोगों का आ रहा है सर फोर ऑप्शन, दिलीप ने कहा है डी ऑप्शन, अकबर ने कहा है डी ऑप्शन, शैलेश स्किप कर रहे हैं। यहां पर करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा श्री रणवीर सिंह हुड्डा। आगे बढ़ते हैं। How many members represented the Indian princely state in the Constituent Assembly 1946? 1946 में संविधान सभा में भारतीय रियासतों में कितने सदस्य थे? इक्यासी, तिरानवे, पचहत्तर और बासठ।
तिरानवे तिरानवे आ गया है और यहां पे बिल्कुल करेक्ट आंसर है तिरानवे। चलिए बहुत बढ़िया, आगे बढ़ेंगे। और आपको पता है 299 मेंबर थे और साइन कितनों ने किया था? दो सौ पचासी। कुछ लोग क्या थे? खुरापात, ठीक है, बीच वाले क्या थे? खुरापात। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। Who of the following is empowered to dissolve the legislative assembly of state? निम्नलिखित में से किसे राज्य की विधानसभा को भंग करने का अधिकार है? Governor, speaker of legislative, chief justice और chief minister. Option two B B के साथ जा रहे हैं। यहां पे बिल्कुल, यहां पे बिल्कुल सही होगा the governor, option number one. यहां पे बी सही नहीं होगा। हाँ बी बहुत सही है, बिल्कुल सही। चलिए यहां पर ऑप्शन नंबर वन जो गवर्नर है वही कर सकते हैं। आगे बढ़ेंगे, लेकिन एक बार फटाफट से सारे लोग लाइक करेंगे क्योंकि सिर्फ कुछ ही मिनट बाकी हैं और अपनी क्लास खत्म हो जाएगी, मतलब जंग खत्म हो जाएगी। अगला प्रश्न है, reciting of the national anthem made compulsory in high schools in dash में उच्च विद्यालयों में राष्ट्रगान को अनिवार्य कर दिया गया था। मई नौ उन्नीस सौ सत्तावन, जून नौ उन्नीस सौ सत्तावन, जुलाई नौ, अगस्त नौ। यहां पे बोल रहे हैं डी ऑप्शन, सुजाता ने कहा है। देखते हैं बाकी लोग का ए आ रहा है, कुछ लोग का बी आ रहा है। यहां पे अगस्त नाइन कहा गया है। यहां पे करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा जून नौ उन्नीस सौ सत्तावन में कह दिया गया था कि भैया स्कूलों में अब क्या होगा, राष्ट्र। हाँ बहुत बढ़िया, चलिए स्किप किया कोई बात नहीं, लर्न कर लेंगे। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। Who among the following was the first general secretary of All India Kisan Congress? निम्नलिखित में से कौन अखिल भारतीय किसान कांग्रेस के पहले महासचिव रहे? आचार्य नरेंद्र, एनजी रंगा, सरदार वल्लभ भाई और स्वामी सानंद। डी ऑप्शन आ रहा है, सोनम ने कहा फोर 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 आ गया है भैया, तो यहाँ पे लेकिन एनजी रंगा बिल्कुल करेक्ट होंगे। Option number B, Pawan very good, Neha very good, हाँ रंगा जी बिल्कुल करेक्ट हैं। आगे बढ़ते हैं। Central vigilance commission commissioner and the other two vigilance commissioner hold the office for term of. केंद्रीय सतर्कता आयुक्त और अन्य दो सतर्कता आयुक्त कब तक पद धारण करते हैं? Four year, five year, five year until they attain age और फोर ईयर। अमीषा ने कहा है सर डी बी सी आ रहा है, सभी लोग को कंफ्यूजन हो रहा है। यहाँ पे कुछ लोग सिक्स ईयर कह रहे हैं, फोर और सिक्सटी फाइव, तो यहाँ पे सही होगा फोर इयर्स और until they attain the sixty five years. बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
चलिए, हाँ बलराम, यहाँ पे A is the correct answer. चलिए आगे बढ़ते। ओ हो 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 हो, अपनी क्लास यही होती है समाप्त। मतलब आज जो युद्ध किया है उसके लिए हमने बहुत अच्छे तरह से फाइट की, आप लोगों ने बहुत दम दिखाया, क्योंकि जिस तरीके से आपका शुरू में जोश था लास्ट तक आप बने रहे और जंग को फतेह किया है। तो एक बार अपने योद्धाओं के लिए हमने यहां पर जो लाइन लिखी है, remembering the sacrifice of our great heroes who laid down their lives for the freedom of our country, happy Republic Day from the testbook side, from the Gaurav. ठीक है, आप सभी को गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। जिस तरह से हीरो ने लड़ा है उस तरह से आपको भी लड़ना है, आखिरी दम तक लड़ेंगे, क्योंकि दोस्त अपना तो मोटो ही क्या है, झुकूंगा नहीं, और जब झुकूंगा नहीं तो मतलब परिश्रम करूंगा। ठीक है, और दोस्तों आप लोग पूछ रहे थे कि भैया पीडीएफ कहां से मिलेगी, तो पीडीएफ के लिए सिर्फ जाना है टेलीग्राम पे, सर्च करना है Gaurav sir, Gaurav sorry Gaurav Maurya sir testbook. ये सर्च करते ही आपको एक चैनल मिलेगा, आपको ज्वाइन कर लेना है, वहां पे सारी की सारी पीडीएफ अपडेट की जाती है। ठीक है, तो देखिए घर पे रह के पढ़ाई करिएगा, ठंड भी बहुत है और ओमिक्रॉन के केसेस भी बढ़ रहे हैं, तो अपना ख्याल रखना है, अपनों का ख्याल रखना है, तैयारी जारी रखनी है। और मैं फिर से आऊंगा एक नए क्लास के साथ, एक नए जोश के साथ, एक नए युद्ध के साथ। तब तक के लिए आपका दोस्त गौरव अलविदा लेता है। जय हिंद, जय भारत।